नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart study point पे। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे, ठीक है, घर में होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज का हमारा जो सेशन हमने लिया है वो हमने क्लास सिक्स की NCERT geography का लिया है, द अर्थ आवर हैबिटेट। तो आज का जो हमारा NCERT का होगा ये क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ चलेगा, लगातार सीरीज चलेगी, ना केवल geography बल्कि हम यहाँ पे इन्वायरमेंट, ठीक है, इसके साथ साथ में इन्वायरमेंट को देखेंगे और हिस्ट्री को भी हम यहाँ पे क्लिक कवर अप करने की कोशिश करेंगे। तो ये चीज़ें जो कि हम यहाँ पे कवर अप करने की कोशिश करेंगे। तो साथ ही साथ में मैं बता दूं कि यूपीएससी के प्रॉस्पेक्ट से अगर देखा जाए तो यूपीएससी के प्रॉस्पेक्ट से बताते हैं, जो टॉपर्स होते हैं वो खुद ही बताते हैं, ठीक है। और माना भी जाता है कि अगर आप शब्द संकलन आप अगर अच्छा करना चाहते हैं तो शब्द संकलन ये आ, करने के लिए है। दूसरी बात, आपका अगर बेस मजबूत करना है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है उसको समझते हुए पूरे geography को समझना है तो क्लास सिक्स टू ट्वेल्व तक जो NCERT होती है वो सफिशिएंट होती है, ठीक है। हर आप किसी भी टॉपर से अगर आप इंटरेक्ट होते हैं तो वो यही चीज़ें सलाह देता है कि NCERT बेसिकली आप पहले कंप्लीट कीजिए। NCERT कंप्लीट करने के बाद जो स्टैंडर्ड बुक होती है वो आपको समझ में आएंगी, ठीक है। आपको जो शब्द लिखने का जो तरीका है वो बदल जाएगा। तो ये बेसिकली ये इसी पर आधारित होगा। और मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ फाइल आपको जो है वो SMART STUDY POINT पे आप स्पेस देकर लिखिएगा, smart S M A R T study S T U D Y, ठीक है, पी ओ I N T के लिखिएगा, तो वहाँ पे आपको जो है टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम का लोगो यही, यही आपके चैनल का लोगो लगा होगा, वहाँ पे आप डायरेक्टली जाके ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप पर्सनली चाहते हैं तो यहाँ पे पर्सनली जो है वो six three nine three six two one three double four, यानी आपको इन दोनों प्लेटफॉर्म पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पे पर्सनली आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, आपको यहाँ पे पर्सनली प्रोवाइड करा जाएगा, वहाँ पे आपको टेलीग्राम के जरिए प्राप्त, प्राप्त होगा। तो आपको किसी भी प्रकार की क्वेरी होगी या फिर किसी भी प्रकार का जो है प्रॉब्लम क्रिएट होता है, डेफिनेटली आप हमसे व्हाट्सअप से बात कर सकते हैं, वहाँ पे आपको रिप्लाई दिया जाएगा। साथ ही साथ में मैं बता दूं कि ये जो हमारा NCERT का जो सेशन चलेगा ये बाइलिंगुअल होगा, यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों बोथ्स में होगा, ठीक है। क्योंकि आप अगर यूपीएससी देने जाते हैं तो ऐसा नहीं कि आप यूपीएससी में अगर इंग्लिश से बच जाएंगे तो यूपी, आपको इंग्लिश नहीं आती तो यूपीएससी क्लियर कर पाएंगे, क्योंकि आपको पता होगा कि आप एक क्वालिफाइंग जो होता है तीन सौ मार्क्स का जो इंग्लिश का भी पेपर आपको देना पड़ता है। तो इंग्लिश की थोड़ी सी समझ होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा यूपीएससी डिमांड नहीं करता है, लेकिन जो थोड़ी बहुत समझ होती है वो होनी चाहिए, ठीक है। तो हिंदी और इंग्लिश आपको यहाँ पर डेवलप हो जाएगा। साथ ही साथ मैं बता दूँ कि आपको दो लैंग्वेजों का विकास होगा, ठीक है। इंग्लिश के जो कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं वहाँ पर हम समझने का प्रयास करेंगे, साथ ही साथ में हिंदी तो में चलेगा ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन।
तो हमारे आज के सेशन में हम देखेंगे कि किस प्रकार से चैप्टर है, उसको हम एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं कि सौर मंडल में पृथ्वी को समझेंगे, the earth in the solar system के बारे में पढ़ेंगे। दूसरा हमारा है ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर को पढ़ेंगे, यानी ग्लोब, लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड्स के बारे में पढ़ेंगे। अध्याय तीन यानी चैप्टर थर्ड में हम पृथ्वी की गतियाँ, मोशंस ऑफ द अर्थ के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। वही बात किया जाए अध्याय चार की, तो अध्याय चार में हम मानचित्र को समझेंगे यानी मैप्स को समझेंगे, और अध्याय पाँच में पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल यानी major domains of the earth को समझने का प्रयास करेंगे। चैप्टर सिक्स में हम पृथ्वी के प्रमुख स्थल के रूप को समझने का प्रयास करेंगे यानी major landform of the earth, and chapter seven में हमारा देश भारत यानी आवर कंट्री इंडिया को समझने का प्रयास करेंगे। और साथ ही साथ में जो हमारा लास्ट चैप्टर होगा उसमें हम भारत, जलवायु, वनस्पति तथा वन्य प्राणी को समझने का प्रयास करेंगे यानी India climate, vegetations and wild life को समझने का प्रयास करेंगे। तो आई होप आपको ये आठों चैप्टर समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो क्लास सिक्स के अंतर्गत ये हम आठ चैप्टर पढ़ने वाले हैं। साथ ही साथ मैं बता दूँ कि इसमें जो नई चीज़ें, जैसे हमारे, हमारा देश भारत है तो इसमें कई चीज़ें जो हैं अभी बदल गई हैं, तो उसको हम यहाँ पे हम शामिल किए हैं, ठीक है, इंक्लूड कर दिए गए, पुरानी चीज़ों को यहाँ पे हटा दिया गया है। तो ये चीज़ आपको बेनिफिट मिलेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगला चैप्टर क्या है हमारा कि हम यहाँ पे एक अध्याय जो पढ़ेंगे, अध्याय एक हमारा है वो सौर मंडल में पृथ्वी यानी the earth in the solar system के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। तो उद्देश्य क्या होगा, यानी हमारे ऑब्जेक्टिव को एक बार समझ लेते हैं कि ब्रह्मांड के बारे में यहाँ पे हम जानकारी प्राप्त करेंगे यानी इंफॉर्मेशन अबाउट द यूनिवर्स, और दूसरा ग्रहों की जानकारी यानी प्लेनेटरी इंफॉर्मेशन, तीसरा सूर्य की जानकारी इंफॉर्मेशन अबाउट द सन, और चौथा ब्रह्मांड संबंधी परिभाषाएं एवं शब्दावली यानी कॉस्मोलॉजिकल्स डिफिनीशंस एंड टर्मिनोलॉजी। तो यहाँ पे हम जो सौरमंडल में पृथ्वी है उसको यहाँ पे इन टॉपिक के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे, इंफॉर्मेशन अबाउट द यूनिवर्स, ग्रहों की जानकारी, सूर्य की जानकारी एवं ब्रह्मांड संबंधी परिभाषा एवं शब्दावली को समझने का प्रयास करेंगे। तो आई आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि सौरमंडल में जो पृथ्वी है, पृथ्वी को समझने के प्रयास के बारे में हम भी इन टॉपिकों को पढ़ना जरूरी है, ठीक है। तो देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला जो हमारा स्टार्ट हो गया, खगोलीय पिंड क्या होता है, ठीक है, यानी सेलेस्टियल बॉडीज क्या होती है। सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हुई दिखाई पड़ती हैं खगोलीय पिंड कहलाती हैं। The sun, the moon and all those objects shining in the nights sky are called celestial bodies. मतलब कि जो सूर्य है हमारा, चंद्रमा है तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हुई दिखाई देती हैं, ठीक है, या प्रतीत होती हैं, उन्हें हम खगोलीय पिंड कहती हैं, कहते हैं, ठीक है। आपको ये समझ में आ गया होगा कि सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हुई दिखाई पड़ती हैं वे खगोलीय पिंड कहलाती हैं। मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा भाषा है वो गूगल ट्रांसलेट नहीं है, ये NCERT के हूबहू लैंग्वेज को कॉपी किया गया है, आपको पता भी होगा।
अगला हमारा है कि बड़े आकार, देखिए अब यहाँ पे हमने खगोलीय पिंड को समझने का प्रयास किया है, अब हम तारा को समझने का प्रयास करेंगे और दोनों में डिफरेंस को समझने का प्रयास करेंगे। तो तारा क्या होता है कि बड़े आकार के खगोलीय पिंड जो गर्म होते हैं, वे खगोलीय पिंड जो बड़े आकार के होते हैं और साथ ही साथ में गर्म होते हैं। Celestial bodies are very big and hot. तो हमें दो चीज़ें पता चली है कि जो तारा होता है वो एक तो आकार में बड़ा होता है और गर्म होता है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है तारे के बारे में कि गैसों के बने होते हैं। जो ये तारा होता है they are made up of gases. अगला हमारा है कि इसके पास अपनी स्वयं की ऊष्मा और प्रकाश होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर कि इसके पास अपनी स्वयं की ऊष्मा होती है और प्रकाश होता है, जिसका वे अत्यधिक मात्रा में उत्सर्जन करते हैं। आपको पता होना चाहिए कि पृथ्वी एक खगोलीय पिंड है, ना कि तारा, जबकि सूर्य एक तारा है। क्यों? क्योंकि वो आकार में बड़ा है, वो गर्म है, उसके पास स्वयं की ऊष्मा एवं प्रकाश है, जबकि पृथ्वी के पास स्वयं की प्रकाश या ऊष्मा नहीं है। ठीक है, अगर पृथ्वी के पास मान लीजिए अगर ऊष्मा होती है, उसका स्वयं का प्रकाश होता, तो पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं होता, क्योंकि पृथ्वी तब जलती हुई प्रतीत होती। ठीक है, नाभिकीय संलयन जैसी घटना यहाँ पर भी होती, जिस प्रकार से सूर्य में हमारे होता है। तो हमने क्या देखा कि इसके पास अपनी स्वयं की ऊष्मा होती है, प्रकाश होता है, जिसका वे अत्यधिक मात्रा में उत्सर्जन करते हैं। They have their own heat and light which they emit in large amount. ठीक है, सूर्य एक तारा है, यानी सन इज अ स्टार, सूर्य एक तारा, यहाँ पे एग्जाम्पल भी आ गया। देखिए खगोलीय पिंड क्या होता है कि खगोलीय पिंड जो होता है, हमने पढ़ा कि सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हुई दिखाई पड़ती हैं, उन्हें खगोलीय पिंड कहते हैं। जबकि तारा क्या है कि ऐसे खगोलीय पिंड जो आकार में बड़े होते हैं एवं गर्म होते हैं, तारा कहलाते हैं। दूसरा हमने क्या देखा कि ये गैसों के बने होते हैं, इनके पास स्वयं की ऊष्मा होती है, स्वयं का प्रकाश होते हैं एवं ये अत्यधिक मात्रा में इसका उत्सर्जन करते हैं। और इसी प्रकार से एग्जाम्पल के माध्यम से देखा जाए तो सूर्य एक तारा है। अब यहाँ पे तारामंडल को समझने का प्रयास करते हैं, यानी आ, आ, क्या है हमारा कॉन्स्टिलेशंस क्या है उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो विभिन्न तारों के समूह द्वारा बनाई गई आकृतियाँ नक्षत्र मंडल या फिर तारामंडल कहलाती है। ठीक है, various patterns form by different groups of star are called constellations. अब देखिए, मान लीजिए ये तारा हो गया, ये तारा हो गया, ये तारा हो गया, तो ये जो तारे हैं जब आपस में मिलकर एक एक पैटर्न को फॉलो करेंगे, ठीक है, मान लीजिए ये त्रिभुजाकार पैटर्न बनाता है, या फिर ये क्या हो गया कि आयत के आकार का तारे जो बन जाते हैं, तो ऐसे विभिन्न तारों के जो समूह होते हैं, जो आकृतियाँ होती हैं, ठीक है, विभिन्न तारों या समूह के द्वारा बनाई गई आकृतियाँ फिर नक्षत्र मंडल जो होता है वो क्या कहलाता है, तारामंडल कहलाता है। ठीक है, जैसे आप एग्जाम्पल समझने का प्रयास करें कि एग्जाम्पल जो है वो सप्तऋषि है। ठीक है, सात ऋषि जो जो सात तारों का समाहार है, तो ये एक पैटर्न फॉलो करता है। ठीक है, सात जो आप देखेंगे तो ये सातों साथ में एक बार साथ में दिखेंगे, तो ये एक पैटर्न फॉलो करते हैं, तो इन्हें क्या कहेंगे, तारामंडल।
अब इसी प्रकार से देखिए, आप हो सकता है कि ये ट्रायंगल के रूप में कोई तारा हो, तो विभिन्न तारों का एक ऐसा समूह जो आकृतियां या नक्षत्र मंडल होता है उसे हम क्या कहते हैं, तारामंडल। यानी various pattern formed by different groups of stars are called constellations, यानी तारों के द्वारा एक पैटर्न को फॉलो करना, ठीक है, जो विभिन्न तारों का समूह होता है उसी के कलेक्शन को क्या कहते हैं हम यहाँ पे, कॉन्स्टिलेशन, यानी तारामंडल कहलाता है। विभिन्न तारों के समूह द्वारा बनाई गई आकृति एवं नक्षत्र मंडल ही तारामंडल कहलाता है। अगला अगर हम बात किया जाए तो इसके उदाहरण की बात किया जाए तो जो जैसे अरसा मेजर या फिर बिग बियर, सप्तऋषि। हालांकि अरसा मेजर का जो एक पार्ट है वो सप्तऋषि है, ठीक है, सप्तऋषि तारामंडल है। आपको समझने का प्रयास करना है कि अरसा मेजर या बिग बियर का जो एक पार्ट है वो सप्तऋषि तारामंडल है, यानी उर्सा मेजर्स और बिग बियर सप्तऋषि ये क्या है, ये देखिए सप्तऋषि जो है एक जो है उर्सा मेजर का ये एक पार्ट है, ठीक है। तो आपको ये बा-, बात जाननी चाहिए। साथ ही साथ में ये क्या है कि एक, एक तार, एक तारों के ऐसा समूह है जो एक निश्चित पैटर्न को फॉलो करते हैं और एक साथ में दिखते हैं, ठीक है, ये समूह होते हैं तो इन्हें क्या कहेंगे, तारों के समूह या फिर तारामंडल कहते हैं, कॉन्स्टिलेशन कहते हैं। अगला हमारा एक विशेष तारों की सहायता से हम रात्रि के समय दिशा का निर्धारण कर सकते हैं, ठीक है। एक यहाँ पे ये भी पॉइंट आ गया है कि तारों की सहायता से हम रात्रि के समय दिशा का निर्धारण कर सकते हैं। समझ रहे हैं आप चीजें कि जैसे ध्रुव तारा हो गया, पृथ्वी के उत्तर दिशा में होता है, उत्तर दिशा में सीधे होने के कारण हमेशा उत्तर दिशा की ओर दिखाई देता है। तो यहाँ पे ये अगली विशेषता क्या बात कर रहे हैं कि जो तारा है उसकी सहायता से हम रात्रि के समय जो है दिशा का निर्धारण कर सकने में सक्षम होते हैं। जैसे हमारा ध्रुव तारा जो है वो उत्तर दिशा को निरूपित करता है, ठीक है, जो हमारा ध्रुव तारा होता है वो हमेशा उत्तर दिशा में दिखता है, तो उससे हमें दिशा का भी ज्ञान होता है। तो the north star indicates the north direction, it is also called the pole star, it always remains in the same position in the sky, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी आई थिंक। अगला हमारा है कि सन, सूर्य के बारे में यहाँ पे हम पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो सूर्य क्या है हमारा कि सूर्य, the sun is the centre of the solar system. Solar system क्या होता है उसको थोड़ा आगे समझने का प्रयास करेंगे। तो सूर्य सौरमंडल का केंद्र में है। सौरमंडल जो है वो, अ, सूर्य और आठों ग्रहों को मिलकर जो है वो सौरमंडल का निर्माण होता है। आपको समझने का प्रयास करना, आपको आप ये चीज़ें जानते होंगे, ठीक है। तो the sun is the centre of the solar system, यानी जो सूर्य है वो सौरमंडल का केंद्र में है। अगली बात करें तो the it is huge and made up of extremely hot gases, मतलब यह विशाल है और बेहद गर्म गैसों से बना है। जो सूर्य है वो सौरमंडल के केंद्र में है और यह विशाल, बेहद विशाल है एवं गर्म गैसों से बना है। अगले पॉइंट की बात करें तो it provides the pulling force of, it provide the pulling force the bind the To the bind of solar system, मतलब कि इसका खिंचाव बल इसमें सौरमंडल को बांधे रखता है। आप यहाँ पे थोड़ा सा समझने का प्रयास करिए। मान लीजिए ये हमारी सूरज हो गया, अब ये बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये आठ प्रकार के ग्रह हैं, ठीक है। तो क्या होगा कि इसमें एक विशेष प्रकार का, जिसे हम गुरुत्वाकर्षण ग्रेविटेशन फोर्स कहते हैं, जिससे ये आपस में जो ग्रह होते हैं एक निश्चित कक्षा में एक दूसरे की परिक्रमा करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं, ठीक है। परिक्रमा क्यों करते हैं? क्योंकि ये गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा इन सभी ग्रहों को आपस में बांधे हुए हैं। तो ये जो है यहाँ पे बताने की कोशिश किया गया है कि इसका जो खिंचाव बल होता है वो सौरमंडल को बांधे रखने बांधे रखने में सहायता प्रदान करता है। अगली बात किया जाए सूर्य के बारे में, तो then sun is the ultimate source of heat and light for the solar system, यानी सूर्य जो है वो सौरमंडल के लिए ऊष्मा और प्रकाश का अंतिम स्रोत है। इस बात को ध्यान रखना है, सौरमंडल में केवल एक ऐसा ता, अंतिम तारा है जो कि ऊष्मा और प्रकाश देता है, ठीक है। इसके ही वजह से सूर्य, चंद्रमा जो है आदि तमाम प्रकार के जो ग्रह होते हैं उनमें दिन और रात होता है, ठीक है, उनमें ऊष्मा पहुंचती है। तो सिर्फ यही एक बताया गया है। The sun is the about 150 million kilometre away from the earth, यानी सूर्य जो है वो पृथ्वी से लगभग 150 मिलियन यानी 15 करोड़ किलोमीटर दूर की दूरी पर स्थित है, ठीक है। 15 मिलियन, 150 मिलियन मतलब 15 करोड़ लगभग। तो the sun is the about 150 million kilometre away from the earth, मतलब समझने का प्रयास कर रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे जो सूर्य है हमारा वो पृथ्वी से 150 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर है। और छठे पॉइंट की बात किया जाए तो सूर्य में ऊष्मा का उत्पादन नाभिकीय संलयन। देखिए कई प्रकार के एग्जाम जो होते हैं, जो स्टेट पीसीएस हो गया या फिर तमाम प्रकार के जो ऐसे स्टेट लेवल पे जो एग्जाम होते हैं उनमें पूछ लिया जाता है कि जो सूर्य में ऊष्मा का उत्पादन होता है वो कौन सी अभिक्रिया होती है, तो उसमें आपको दे दिया जाएगा कि नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन। तो आपको जो है देखिए इसलिए कहा जाता है कि आप NCERT पढ़ते हैं तो आपका जो बेस होता है, साथ ही साथ में जो स्टेट लेवल के जो एग्जाम होते हैं वो आप क्वालिफाई करने के लिए सक्षम बन जाते हैं। तो सूर्य में जो होता है वो ऊष्मा का उत्पादन नाभिकीय संलयन यानी न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रक्रिया के द्वारा होता है, जिसमें हाइड्रोजन के अणु परस्पर मिलकर हीलियम के अणु बनाते हैं। परिणाम स्वरूप अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा है कि देखिए जो सूर्य है वो सौरमंडल का केंद्र में है, ठीक है, यहाँ पे सौरमंडल के केंद्र में बुध, शुक्र, पृथ्वी इस प्रकार से, और यह एक विशाल, ठीक है, बहुत बड़ा विशाल है और ये गर्म है, ठीक है, गर्म गैसों के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। इसमें खिंचाव बल, ये इसका खिंचाव बल इसे सौरमंडल से बांधे रखता है और सूर्य जो होता है वो सौरमंडल में ऊष्मा और प्रकाश का अंतिम स्रोत है, यानी अंतिम स्रोत के रूप में सूर्य जाना जाता है। साथ ही साथ में अगर इसमें सूर्य का पृथ्वी से दूरी मापी जाए तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, ठीक है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, इस प्रकार से देखिए तीसरा ग्रह होता है जो। तो देखिए यहाँ पे बताया गया है कि डेढ़ सौ मिलियन यानी पंद्रह करोड़, लगभग पंद्रह करोड़ दूर दूरी पर स्थित है हमारा सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी बात किया जाए। अब इसे हम नापते किससे हैं? तो प्रकाश वर्ष से नापते हैं, उसको हम आगे देखेंगे एक बार, ठीक है। अब देखिए सूर्य में जो है तब ऊष्मा का जो उत्पादन होता है वो नाभिकीय संलयन यानी न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रक्रिया के द्वारा होता है, जिसे हम हाइड्रोजन के अणु परस्पर मिलकर हीलियम अणु का निर्माण करते हैं। परिणामस्वरूप अत्यधिक अत्यधिक मात्रा में जो होती है वो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। अब देख लीजिए जो एक प्रकाश वर्ष होता है, आप पता होगा ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा, टेंथ में पढ़ा होगा, प्रकाश वर्ष क्या होता है कि प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी, निर्वात में तय की गई दूरी। तो देखिए जो इसका मान होता है वो nine point four six into ten power fifteen metre होता है। अगर इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करें तो nine point four six into ten to power twelve kilometre हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए लाइट ईयर जो होता है, लाइट एक लाइट ईयर का मान क्या होता है कि one nine point four six into ten power fifteen metre. Time to reach sunlight at earth, जो जो सूर्य का जो प्रकाश होता है वह पृथ्वी पर आठ मिनट बीस सेकंड में पहुंचता है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये छोटे छोटे चीज़ें हैं कि जो सूर्य का प्रकाश जो पृथ्वी पर पहुंचता है वो आठ मिनट बीस सेकंड में पहुंचता है। अगला हमारा है कि सौर मंडल क्या होता है। सौर मंडल यहाँ पे देखिए हमने बात किया था ना कि आगे बढ़ेंगे तो सौर मंडल क्या होता है, नहीं सोलर सिस्टम क्या होता है। सूर्य, आठ ग्रह एवं उनके उपग्रह, अन्य खगोलीय पिंड जैसे क्षुद्र ग्रह, उल्का पिंड आदि मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। The sun, eight planets, satellites and some other essential bodies, ठीक है, celestial bodies known as the asteroids and meteoroids from the solar system. आपको ये पता होना चाहिए कि जो हमारा सूर्य होता है उसके पास वाले जो आठ ग्रह होते हैं और खगोलीय पिंड और अन्य खगोलीय पिंड और उनके उपग्रह, मान लीजिए पृथ्वी जैसे उपग्रह है, कौन है, पृथ्वी का उपग्रह है जो है चंद्रमा एकमात्र उपग्रह, ठीक है। तो यहाँ पे ये बताने का प्रयास किया गया है कि जो हमारे सूर्य है वो आठ ग्रह और उसके उपग्रह, साथ ही साथ में खगोलीय पिंड, खगोलीय पिंड कैसे, क्षुद्र ग्रह, उल्का पिंड आदि मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो ये समझ, ये चीज़ें समझने का प्रयास कर लिया हमने। देखिए एक बार यहाँ पे एक, एक, एक चीज़ और समझने का प्रयास कर लीजिए। देखिए जैसे हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि जैसे सौर मंडल क्या होता है, जैसे मान लीजिए पृथ्वी हो गया, ये आठ ग्रह हो गए, ठीक है। अब इनके ग्रहों के उपग्रह हो गए और क्षुद्र ग्रह हो गए, ठीक है, क्षुद्र ग्रह होंगे और ठीक है तमाम प्रकार के उल्का पिंड हो गए। साथ ही साथ में अब जो है यहाँ पर जो लास्ट होता है अरुण वरुण, ठीक है, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल बृहस्पति शनि अरुण वरुण के बाद जो हमारा आता है वो एक प्रकार का, यहाँ पे देखिए यहाँ पे अनेक प्रकार के जो है धूल के कण, मिट्टी, गैस होते हैं, तो यहाँ पे हम इसे क्यूपर बेल्ट कहते हैं, ठीक है, क्यूपर बेल्ट कहते हैं। इसके आगे जो होता है ओरट क्लाउड कहलाता है, ठीक है, ओरट क्लाउड इसको कहते हैं। तो ये चीज़ आपको समझने का प्रयास करना है कि यहाँ पे हमारा सूर्य हो गया केंद्र में, इसके बाद यहाँ पे आठ ग्रह हो गए, इसके बाद का जो बेल्ट कहलाता है, ठीक है, यहाँ पे जो एक निश्चित पैटर्न फॉलो करता है, इसके हम क्यूपर बेल्ट कहते हैं, ठीक है, क्यूपर बेल्ट कहते हैं। साथ ही साथ में क्यूपर बेल्ट के आगे अगर हम जाने के प्रयास करेंगे तो क्यूपर बेल्ट के आगे ओरट क्लाउड कहलाता है, ओरट क्लाउड, ठीक है, ओरट क्लाउड, इसको हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे भी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझने, समझते हुए आगे चलना है। सूर्य इसके केंद्र में होता है तथा सभी आकाशीय पिंड सूर्य का चक्कर लगाते हैं। We often call in solar family with the sun as it head, मतलब कि जो सूर्य होता है वो हमारा वो केंद्र में होता है, वो ग्रहों के केंद्र में होता है और सभी ग्रह एवं उपग्रह जो होते हैं वो एक निश्चित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी आई थिंक। अगला चलते हैं अपना, अब देखेंगे यहाँ कि ग्रह क्या होता है, ठीक है, ग्रह के बारे में समझने का प्रयास करेंगे कि प्लेनेट क्या होते हैं। तो ऐसे खगोलीय पिंड जिनके पास स्वयं का प्रकाश एवं ऊष्मा नहीं होती है वे खगोलीय पिंड कहलाते हैं, ठीक है, वे माफ़ कीजिएगा वे ग्रह कहलाते हैं। एक ऐसे, अब देखिए यहाँ पे खगोलीय पिंड क्या होता था, हमने पढ़ा था कि सूर्य, तारे व अन्य ऐसी वस्तुएं जो आसमान में चमकती हुई दिखाई पड़ती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, खगोलीय पिंड कहते हैं। तारा हमने क्या देखा था कि ऐसे खगोलीय पिंड जो आकार में बड़े होते हैं, जिनके पास स्वयं की ऊष्मा होती है, स्वयं की ऊर्जा होती है, ठीक है, आ, गैस के बने होते हैं, ठीक है, नाभिकीय संलयन या फिर नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया होती है उनके अंतर्गत, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, जो ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं उन्हें हम तारा कहते हैं। अब यहाँ पे हमने ग्रह के बारे में समझने का प्रयास किया तो ग्रह, जैसे हमारी पृथ्वी एक ग्रह है, तो एक ऐसे खगोलीय पिंड जिनके पास स्वयं का प्रकाश एवं ऊष्मा नहीं होती है वे ग्रह कहलाते हैं। यानी ऐसे खगोलीय पिंड जिनके पास स्वयं का प्रकाश और ऊष्मा नहीं होती है वे खगोलीय पिंड कहलाते हैं, माफ कीजिएगा ग्रह कहलाते हैं। यानी celestial bodies do not have their own heat and light, they called planets. अगला हम देखें बात किया जाए तो वे तारे प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, वे तारे के प्रकाशों से प्रकाशित होते हैं। जैसे हमारा पृथ्वी जो है हमारा एक ग्रह है, अब ये सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है, ठीक है। अगला हमारा है कि प्लेनेट ग्रीक भाषा के प्लेंटाई से बना है, जिसका अर्थ है परिभ्रमक या तारों का चक्कर लगाने वाला, ठीक है। The word planet comes from the Greek word plantai which means, which means क्या होता है, वांडर्स, ठीक है, वांडरर्स मतलब कि जो हमारा प्लेनेट है, ठीक है, प्लेनेट का मतलब अभी हमने देखा ना कि प्लेनेट का मतलब क्या होता है, ग्रह होता है। ये चीज़ आप समझने का प्रयास कीजिए कि जो प्लेनेट होता है वो ग्रीक भाषा के प्लेंटाई से बना है, ठीक है। जो प्लेनेट हमारा वो ग्रीक भाषा के प्लेंटाई शब्द से निकलकर बना है, जिसका अर्थ क्या होता है, परिभ्रमक या चारों ओर चक्कर लगाने वाला। इसको समझने का थोड़ा सा प्रयास कर लीजिए, क्योंकि अगर इस रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं तो वहाँ पे हम इंक्लूड कर सकते हैं कि जो प्लेनेट है वो ग्रीक भाषा के प्लेंटाई से बना है, जिसका अर्थ है परिभ्रमक या फिर चारों तरफ चक्कर लगाने वाला।
अगला बात करते हैं कि हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार इसका क्रम क्या है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि और यूरेनस, जिसे हम अरुण भी कहते हैं। देखिए, वरुण को 2006 में आईएयू इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के द्वारा हटा दिया गया था। ग्रह क्या होते हैं आपको थोड़ा सा ग्रह की परिभाषा मैं बता देता हूं। ग्रह जो होते हैं वो एक निश्चित कक्षा में, ठीक है, एक निश्चित कक्षा में एक निश्चित समय में जो होते हैं वो सूर्य का चक्कर लगाते हैं। जबकि यहाँ पे पाया गया कि 2006 में क्या पाया गया था कि जो वरुण है, ठीक है, जो नेपच्यून है वो, माफ कीजिएगा, जो वरुण है वो क्या होता है कि वो यूरेनस की कक्षा को काटता है। तो इस वजह से एक रूल्स को, जो ग्रह के रूल्स होते हैं, जो नियम होते हैं, वो ग्रहों के नियम को पालन नहीं करता था। इस वजह से इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के द्वारा 2006 में इसको ग्रहों की संज्ञा से हटा दिया गया। यहाँ पे क्या बताया गया है कि हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार इनका क्रम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, अरुण और नेपच्यून वरुण कहलाता है। There are eight planets in our solar system in order of their distance from the sun. They are Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Saturn और यूरेनस एंड नेपच्यून। ठीक है, ये चीज़ें आपको समझने का प्रयास करना है। अब अगला हम देखते हैं यहाँ पे अगला हमारा क्या है कि अगला हमारा है ग्रह के बारे में थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे। पांचवा पॉइंट हमारा क्या है, देखिए थोड़ा सा एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं। हमने क्या पढ़ा कि ऐसे खगोलीय पिंड जिनके पास स्वयं का प्रकाश और ऊष्मा नहीं होती है वे क्या कहलाते हैं, ग्रह कहलाते हैं। ये तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। ठीक है, प्लेनेट जो है वो ग्रीक भाषा प्लेंटाई से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है, परिभ्रमक या चारों तरफ चक्कर लगाने वाला। हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह एवं सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार इनका क्रम जो है वो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस अर्थात अरुण एवं नेपच्यून अर्थात वरुण कहलाता है। अगला हम अगर बात किए पांचवें पॉइंट की, पांचवें पॉइंट पर आ जाते हैं तो पांचवा हमारा जो पॉइंट है उसको समझने का प्रयास करते हैं। ठीक है, तो पांचवा पॉइंट हमारा all the eight planet of the solar system move around the sun is fixed path, मतलब सभी ग्रह एक निश्चित दीर्घवृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार ये आपको ध्यान रखना है कि दीर्घवृत्ताकार इस प्रकार से जो है वो चक्कर लगाते हैं। ठीक है, सभी ग्रह एक निश्चित दीर्घवृत्ताकार पथ पर घूमते हुए सूर्य का चक्कर लगाते हैं, इस पथ को कक्षा कहते हैं। यानी all the eight planet of the solar system move around the sun in fixed path, these path are elongated, they are called orbit. मतलब समझने का प्रयास कर रहे हैं, मतलब कि जो सभी ग्रह हैं, जो आठों ग्रह हैं, वो सोलर सिस्टम में यानी सौरमंडल में सूर्य के दीर्घवृत्ताकार में घूमते हुए चक्कर लगाते हैं। मतलब कि सभी ग्रह एक निश्चित दीर्घवृत्ताकार पथ का गमन करते हैं, पथ को घूमते हुए सूर्य का चक्कर लगाते हैं, इस पथ को कक्षा कहते हैं। अगर छठे पॉइंट की बात किया जाए तो देखिए यहाँ पे कि शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा माना जाता है। जो हमारी शुक्र है उसे पृथ्वी का जुड़वा माना जाता है। क्यों? क्योंकि इसका आकार पृथ्वी से बहुत मिलता जुलता है। शुक्र ग्रह अत्यंत चमकीला होने के कारण इसे भोर का तारा भी कहते हैं। कई एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, तो Venus is the considered as earth twin because its size and shape are very much similar to the to that of the earth. मतलब कि शुक्र जो है वो पृथ्वी की जुड़वा माना जाता है क्योंकि इसका आकार पृथ्वी से बहुत मिलता जुलता है। वो शुक्र जो है वो अत्यंत चमकीला होने के कारण इसे भोर का तारा भी कहते हैं। देखिए अगला पॉइंट जो, जो कि हमने अभी डिस्कशन किया था कि अगस्त 2006 तक प्लूटो को सौरमंडल का ग्रह माना जाता था। यानी अगस्त 2006 तक जो था वो प्लूटो को सौरमंडल का ग्रह माना जाता था, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन यानी एस्ट्रोना इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट IAU के द्वारा निर्णयानुसार अब यह ग्रहों की श्रेणी से नहीं आता है क्योंकि यह नेपच्यून की कक्षा को काटता है। आप इसे बौने ग्रह यानी ड्वार्फ्ड प्लेनेट की श्रेणी में रख सकते हैं। देखिए till recently August August 2006 Pluto was the also considered as a planet. However, in a meaning of the International Astronomical Unit, a decision was taken that Pluto, like other celestial objects, Ceres 2003 UB 313 discovered in recent past may be called dwarf planet. ठीक है, ये समझने का प्रयास करेंगे। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि देखिए जो सभी ग्रह होते हैं वो एक निश्चित दीर्घवृत्ताकार में पथ में घूमते हुए सूर्य का चक्कर लगाते हैं, इसे पृथ्वी की कक्षा कहते हैं। दूसरा हमने क्या देखा, छठा पॉइंट हमने देखा था कि शुक्र जो है वो पृथ्वी की जुड़वा माना जाता है, इसको जुड़वा कहा जाता है। और साथ ही साथ में क्योंकि इसका जो आकार है, ठीक है, इसका जो आकार है पृथ्वी से काफ़ी मिलता जुलता है और शुक्र जो है वो अत्यंत चमकीला होने के कारण इसे भोर का तारा भी कहते हैं। अगला सातवां पॉइंट हमने देखा था कि अगस्त 2006 तक प्लूटो को सौरमंडल का ग्रह माना जाता था, जबकि अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन के निर्णयानुसार अब इसे ग्रहों की श्रेणी से नहीं रखा जाता। क्यों? क्योंकि नेपच्यून की कक्षा को यह काटता था, अब इसे बौने ग्रह यानी ड्वार्फ प्लेनेट, ड्वार्फ प्लेनेट की श्रेणी में रखा गया है। अगला बात की जाए ग्रहों के बारे में, जो आठवां पॉइंट हमारा है, तो आठवां पॉइंट क्या है हमारा कि आर्यभट्ट प्राचीन भारत के एक प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। उन्होंने कहा कि परिवर्तित, परावर्तित सूर्य के प्रकाश के कारण चंद्रमा और ग्रह चमकते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या बताया गया था कि देखिए हमारे इतिहास में कई ऐसे वैज्ञानिक हुए हैं, कई ऐसे शोधकर्ता होते हैं, जो कई ऐसे खगोल शास्त्री हुए हैं जो कि आज के समय जो बताई जा रही जो चीज़ें हम यहाँ पे टेलीस्कोप के द्वारा लिखे बता रहे हैं, वो पहले ही वहाँ पे ये चीज़ें बता दिए थे कि सूर्य जो है वो सौरमंडल के केंद्र में है, बाकी सभी ग्रह इसकी पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे हैं। लेकिन वहाँ पर जो धर्म का जो बाह्य आडंबर था वो बहुत ज़्यादा था, क्योंकि जो भी पृथ्वी के विरुद्ध में या फिर पोप या फिर चर्च के विरुद्ध में बोलता था उसे फांसी दे दी जाती थी या फिर उसे रोक दिया जाता था। ठीक है, ऐसे कई प्रकार के जो है वैज्ञानिकों को इस प्रकार के जो है अवहेलना का यहाँ पे झेलना पड़ा है, जिन्होंने बताया था। अब पोप चर्च वाले क्या कहते थे कि जो पृथ्वी है वो हमारे केंद्र में है और सूर्य इसका चंद्र चक्कर लगाता है, जबकि जो तमाम प्रकार के वैज्ञानिक थे जो जैसे जिसमें आर्यभट्ट हमारे इंडिया के आते हैं, शामिल हैं, ठीक है। आदि तमाम प्रकार के जो अट्ठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं सदी में जो जन्मे, उन्होंने बता दिया था पहले ही कि देखिए जो हमारा सूर्य है वो केंद्र में है, पृथ्वी इसका चक्कर लगाती है। तो वो उन चीज़ों का जो है आकलन करके, कई चीज़ों का आकलन करके वो पहले ही बता दिए थे। तो वही चीज़ें बताया गया कि आर्यभट्ट प्राचीन भारत के एक प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। उन्होंने कहा कि परावर्तित सूर्य के प्रकाश के कारण ही चंद्रमा और ग्रह जो होते हैं वो चमकते हैं। Aryabhata was a famous astronomer of ancient time. He said that the moon and the planet shine due to the reflect sunlight. अगला हमारा नौ पॉइंट है कि Jupiter, Saturn and Uranus have have ring around them. These are belts of small debris. मतलब कि बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर छल्ले हैं। ये बेल्ट असंख्य छोटे-छोटे पिंडों से बना है। मान लीजिए हमारा ये सूर्य हो गया, ये बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पे क्या बताया गया, बृहस्पति जो है हमारा, बृहस्पति के चारों तरफ देखिए, देखिए यहाँ पे हम अगर शनि का जो ग्रह बनाते हैं तो इस प्रकार से आपको चारों तरफ का एक बेल्ट नजर आएगा, ठीक है, जिसे हम ग्रह कहते हैं, ठीक है। उसको हिंदू, हिंदू समाज में अलग मान्यता दी गई है। तो देखिए यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर छल्ले हैं। ये बेल्ट जो होते हैं असंख्य पिंडों से बने होते हैं, ठीक है। इसके चारों तरफ जो होता है धूल इसमें, अब इसमें जो होता है इसके चारों चारों जो बेल्ट बनाई बनाई गई है इसमें धूल, कंकड़, गैस व पत्थर जो है इसके चारों तरफ ये है अराउंडिंग, सराउंडिंग कर रहे हैं, जिसे हम बेल्ट कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। आठवां पॉइंट हमने नौवां पॉइंट भी देख लिया है। अब यहाँ पे हम पृथ्वी को समझने का प्रयास करते हैं। अभी तक हमने क्या देखा था, एक बार थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं कि ग्रह क्या होते हैं कि एक ऐसे खगोलीय पिंड जिनके पास स्वयं का प्रकाश ऊष्मा नहीं होती उन्हें ग्रह कहलाते हैं। वे वे तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। प्लेनेट जो होता है वो ग्रीक भाषा के प्लेंटाई शब्द से बना, जिसका अर्थ परिभ्रमक या चारों ओर चक्कर लगाने वाला होता है, ठीक है। हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह सूर्य से बढ़ती दूरी के अनुसार अगर बात किया जाए तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, नेपच्यून कहलाते हैं। अगला हमने क्या देखा, पांचवा पॉइंट की सभी ग्रह एक निश्चित दीर्घवृत्ताकार पथ पर घूमते हुए सूर्य का चक्कर लगाते हैं, इस पथ को कक्षा कहते हैं। अगला छठा पॉइंट हमने देखा था कि शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा माना जाता है क्योंकि इसका आकार पृथ्वी से बहुत मिलता जुलता है। शुक्र ग्रह अत्यंत चमकीला होने के कारण इसे भोर का तारा भी कहते हैं। अगला पॉइंट हमने सातवां पॉइंट देखा था कि अगस्त 2006 तक प्लूटो को सौरमंडल का ग्रह माना जाता था, जबकि अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन यानी इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट के द्वारा निर्णय अनुसार अब इसे ग्रहों की श्रेणी से नहीं रखा जाता क्योंकि यह नेपच्यून की यानी वरुण की कक्षा को काटता था। अब इसे ड्वार्फ प्लैनेट यानी बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया है। आठवां पॉइंट हमने देखा था कि आर्यभट्ट प्राचीन भारत के एक प्रसिद्ध खगोलशास्त्री थे। उन्होंने कहा कि परावर्तित सूर्य के प्रकाश के कारण ही चंद्रमा और अन्य ग्रह चमकते हैं। अगला हमने नौ, नौवां पॉइंट और आखिरी पॉइंट हमने देखा था कि बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर छल्ले हैं। ये बेल्ट असंख्य छोटे-छोटे पिंडों के बने होते हैं।
अब अगला पॉइंट हमारा आता है पृथ्वी के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। पृथ्वी क्या है? सूर्य से दूरी के अनुसार यह तीसरा ग्रह है, ठीक है। आकार में अगर बात किया जाए तो सौरमंडल का यह पांचवा ग्रह है। देखिए यहाँ पे हमारा बुध, पृथ्वी, सूर्य हो गया, इसके बाद बुध, शुक्र, पृथ्वी। तो अगर हम दूरी के अनुसार बात किया जाए तो दूरी के अनुसार यह तीसरा, तीसरा दूरी के अनुसार ग्रह है, और अगर साइज यानी आकार के आधार पर बात किया जाए तो ये पांचवा ग्रह है, ठीक है। अगला हमारा है कि पृथ्वी का आकार पूरी तरह गोल न होकर यह ध्रुवों पर चपटी है, इसका स्वयं का अपना एक आकार है, इसे भू आभ कहा जाता है, ठीक है। It is slightly flattened at the poles, that it why that is why its shape is described as a geoid, ठीक है। Geoid means earth like shape. अब यहाँ पे क्या बताया गया कि हमारी जो पृथ्वी है वो कुछ इस प्रकार की है। यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा चपटा हो गया, यहाँ पे थोड़ा हम समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देख, जैसे हमारी जो पृथ्वी है वहाँ पे ये बताने का प्रयास किया गया है कि जो ध्रुवों पे है वो चपटी है। हमारी पृथ्वी, हमारी पृथ्वी जो है वो ध्रुवों पर चपटी हुई होने के कारण इसका एक विशेष आकार है जिसे हम जियोइड कहते हैं, ठीक है। क्या बताया गया कि पृथ्वी का आकार पूरी तरह गोल ना होकर यह ध्रुवों पर चपटी हुई है, इसका स्वयं का एक अपना आकार है, इसे भूआभ कहते हैं, ठीक है, इसके भूआभ कहते हैं। अगला हमारा पॉइंट है कि जीवन के अनुकूल परिस्थितियों के कारण ही पृथ्वी को सबसे अद्भुत ग्रह कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पे ये बताने का प्रयास किया गया है कि जीवन के अनुकूल परिस्थितियाँ, देखिए जहाँ पे जीवन की परिस्थितियाँ होते हैं एक गोल्डी लॉक जोन होता है, गोल्डी लॉक जोन। अब इसका मतलब क्या होता है गोल्डी लॉक जोन का मतलब कि जहाँ पर, ठीक है, जहाँ पर स्थल, वायु, जहाँ पर जैवमंडल पाया जाए, ठीक है। जैवमंडल क्या होता है? जैवमंडल जो होता है वो स्थल, स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल तीनों के मिले जुले रूप को ही जैवमंडल कहते हैं, यानी जहाँ पर जीवन संभव है, ठीक है। डायरेक्ट फॉर्म में कहा जाए तो जहाँ पर जीवन संभव है उसे हम गोल्डीलॉक जोन कहते हैं। तो पृथ्वी का निर्माण एक ऐसी प्रकार प्रक्रिया से कहा गया है, किया गया है, जहाँ पर हर एक चीज़ें बैलेंस रूप से बनाई गई हैं, ठीक है। आप चाहे जलमंडल देख लीजिए, वायुमंडल देख लीजिए, स्थल मंडल देख लीजिए, पृथ्वी की गतियाँ देख लीजिए, दिन रात देख लीजिए, मौसमी परिवर्तन, मौसमी संबंधी घटनाएँ देख लीजिए, आदि तमाम प्रकार की ऐसी घटनाएँ हैं जो कि मानव के या फिर अन्य जीव जंतुओं के रहने के योग्य बनाती हैं। इसे ही हम गोल्डीलॉक जोन कहते हैं। यहाँ पे यह बताया गया है कि जीवन के अनुकूल परिस्थितियों के कारण पृथ्वी को सबसे अद्भुत ग्रह कहा जाता है, यानी conditions favourable to support life are probably found only on the earth. अब देखिए पानी की अधिकता के कारण इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। अगर हम अंतरिक्ष से देखेंगे तो हमारी पृथ्वी जो है वो नीली दिखाई देती है। The earth appears blue because its its two third of surface is covered by water, मतलब दो तिहाई जो भाग है वो किसके द्वारा, यानी तीन में से दो भाग जो जल है वो जल के द्वारा घिरा गया है। अगला हमारा कि अंतरिक्ष देखने पर पृथ्वी नीले कलर की दिखाई देती है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि दूरी के अनुसार पृथ्वी देखे, सूर्य से दूरी के अनुसार अगर देखा जाए तो यह तीसरा ग्रह है, और अगर आकार में देखा जाए तो सौरमंडल का पांचवा ग्रह है हमारा पृथ्वी। अगली बात हमने क्या देखी थी कि पृथ्वी का आकार पूरी तरह गोल ना होकर यह ध्रुवों पर चपटी है, इसे स्वयं का अपना एक आकार है, इसे भूआभ कहा जाता है। अगला हमने पॉइंट देखा था, तीसरा पॉइंट, कि जीवन की अनुकूल परिस्थितियों के कारण ही पृथ्वी को सबसे अद्भुत ग्रह कहा जाता है, जहां पर जलमंडल यानी स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल का मिला जुला रूप पाया जाता है। ये एक विशेष पैटर्न को फॉलो अप करते हैं। पानी की अधिकता के कारण इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है और अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी जो है वो नीले रंग की दिखाई पड़ती है। अगला हमारा पॉइंट है चंद्रमा के बारे में आप समझने का प्रयास करेंगे। चंद्रमा क्या है, मून। हमारी पृथ्वी के पास केवल एक प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है जिसका व्यास पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है। Our earth has only one satellite that is the moon and its diameter, diameter is only one quarter that of the earth. मतलब यहाँ पे ये बताया गया है कि हमारी जो पृथ्वी है, जो ग्रहों की परिक्रमा करते हैं उसे क्या कहते हैं, उपग्रह कहते हैं। ठीक है, अब ग्रह क्या होते हैं? ग्रह जो होते हैं वो सूर्य की परिक्रमा करते हैं और जो ग्रहों की परिक्रमा करते हैं, ग्रहों की परिक्रमा करते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हैं साथ साथ में उसको उपग्रह कहते हैं। अब यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह जो है वो चंद्रमा है। ठीक है, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह जो है वो चंद्रमा है। और ये व्यास, व्यास मतलब क्या होता है, ये मध्य पॉइंट, ठीक है, इसको हम व्यास कहते हैं। ठीक है, ये बताया गया है कि जो पृथ्वी का वन बाई फोर्थ है, यानी पृथ्वी अगर चार है तो चंद्रमा एक है। ठीक है, चार, चार गुना ये बताया गया है व्यास में। तो ये बताया गया है कि हमारी पृथ्वी के पास केवल एक प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है। प्राकृतिक उपग्रह यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे, जो ग्रह होते हैं वो दो प्रकार के बेसिकली पाए जाते हैं। एक देखिए क्या होता है, एक प्राकृतिक उपग्रह होता है, ठीक है, समझ, समझ रहे हैं ना ये चीजें कि एक प्राकृतिक उपग्रह होता है, एक मानव निर्मित उपग्रह होता है। ठीक है, तो यानी ह्यूमन मेड सैटेलाइट और नेचुरल सैटेलाइट को यहाँ पे डिफरेंसेस को आगे हम पढ़ेंगे, क्या क्या इनमें डिफरेंस होता है उसको एक बार यहाँ पे आप समझने का प्रयास कीजिए कि जो हमारी पृथ्वी के पास केवल एक प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है जिसका व्यास पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है। अब देखिए यह पृथ्वी से तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। It is about three lakh eighty four thousand four hundred kilometre away from the us. अब देखिए चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिन में पूरा करता है, यानी the moon moves around the earth in 27 day. अब यहाँ पे ये बताया गया है कि मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई, अब ये चंद्रमा हो गया। अब देखिए हर ग्रह हर उपग्रह दो प्रकार की गतियां करते हैं, एक घूर्णन करते हैं, एक चक्रण करते हैं, मतलब कि एक रोटेशन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये बताया गया है कि एक तो अपने वो ध्रुवों पर, अपने मान लीजिए ये पृथ्वी है तो एक अपने ये ध्रुव पर चारों तरफ घूमेगी, ठीक है, और दूसरा कि वो एक पृथ्वी, सूर्य का चक्रण लगाएगी। तो ये दो प्रकार की गतियां करती हैं। बताया गया है कि जो चंद्रमा है वो पृथ्वी की जो एक परिक्रमा है वो 27 दिन में पूरा कर लेता है। साथ ही साथ में वो अपने अक्ष पर भी उतने ही दिन यानी 27 दिन में भी घूम जाता है। अब यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिए, देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है कि यह अपने अक्ष पर भी एक चक्कर लगभग इतने ही दिनों में पूरा कर लेता है, यानी it takes exactly the same time to complete one spin. मतलब कि यह 27 दिन में पृथ्वी की भी परिक्रमा कर लेता है और साथ ही साथ में अपने अक्ष पर भी घूमता हुआ एक परिक्रमा कर लेता है। मतलब यहाँ से यहाँ, मतलब एक तरफ से इसे घूमना स्टार्ट किया तो अपने अक्ष पर घूमते हुए घूमते हुए घूमते हुए वापस उसी अक्ष पर आ गया। मतलब एक घूर्णन जो है और एक चक्करण जो है इसका जो समान देह है, मतलब 27 दिन में अपने अक्ष पर भी घूम जाता है और पृथ्वी की भी परिक्रमा कर लेता है। अब देखिए अगला पॉइंट हमारा कि इसलिए पृथ्वी से देखने पर चंद्रमा को केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, दैट्स वाई. ठीक है, क्या होता है, क्यों दिखाई पड़ता है? क्योंकि ये अपने अक्ष पर जितने समय में घूर्णन करता है उतने ही समय में पृथ्वी के एक चक्कर को पूरा कर लेता है। इसी कारण सूर्य से, इसी कारण माफ कीजिएगा, इसी कारण पृथ्वी से सूर्य का सिर्फ एक ही भाग दिखाई पड़ता है। As a result only one side of the moon visible to us on the earth. अब देखिए अगला पॉइंट हमारा कि इसकी सतह पर पर्वत, मैदान एवं गड्ढे हैं जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाने की पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पर इसकी छाया को देखा जा सकता है। देखिए अब जो हमारा चंद्रमा है, ठीक है, इसकी सतह पर पर्वत हैं, मैदान हैं, गड्ढे हैं जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाते हैं और पूर्णिमा के दिन चंद्रमा के इन छाया को देखा जा सकता है। अब हमारा जो चंद्रमा है इस पर अनेक प्रकार के पर्वत, पठार एवं मैदान पाए जाते हैं। अब इसकी छाया को हमें पूर्णिमा के दिन देखा देख सकते हैं। देखिए आप अगर पूर्णिमा के दिन टेलीस्कोप, टेलीस्कोप की सहायता से अगर देखेंगे तो डेफिनेटली वहाँ पर जो पर्वत पठार है आपको क्लियरली देखेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें बताने की कोशिश की गई है। एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि हमारी पृथ्वी के पास केवल एक प्राकृतिक उपग्रह है जिसे, जिसका नाम चंद्रमा है। इसके व्यास जो है वो पृथ्वी के व्यास का एक चौथाई है। यह पृथ्वी से 3,84,400 किलोमीटर की दूरी पर है और चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिनों में पूरा करता है और साथ ही साथ में वह अपने अक्ष पर भी 27 दिनों में ही घूम जाता है। इसलिए पृथ्वी से देखने पर चंद्रमा का केवल एक ही भाग हमें दिखाई पड़ता है। साथ ही साथ में बताया गया कि कोशिश की गई है कि इसकी सतह पर पर्वत, मैदान, गड्ढे हैं जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाते हैं। पूर्णिमा के दिन चंद्रमा की इस छाया को देखा जा सकता है। इस बात को यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। अगला हमारा है, देखिए अगला हमारा पॉइंट क्या है कि नील आर्मस्ट्रांग 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चंद्रमा की सतह पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे। Neil Armstrong was the first man to step on, on the surface of the moon on twenty first July nineteen sixty nine. मतलब कि जो नील आर्मस्ट्रांग थे वो 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चंद्रमा पर चंद्रमा की सतह पर रखने पहले, कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे। ठीक है, तो आपको याद रखना है इनका नाम कि नील आर्मस्ट्रांग जो थे वो 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चंद्रमा पर, चंद्रमा की सतह पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे। अब यहाँ पे हमने पृथ्वी देख लिया, ग्रह देख लिए, सूर्य ग्रह, सूर्य देख लिया। अब हम यहाँ पे उपग्रह के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पिंड को उपग्रह कहते हैं। The object revolving around the around the planets are called satellite. अभी हमने समझने का प्रयास किया कि जो ग्रह होते हैं, ग्रहों की जो परिक्रमा करते हैं चारों तरफ, उन्हें हम उपग्रह कहते हैं। सबसे ज़्यादा उपग्रह वाला ग्रह जो है वर्तमान में शनि है। देखिए यहाँ पे बृहस्पति को यहाँ पे आ, वर्तमान समय में देखा जाए, पहले क्या था, पहले बृहस्पति था, लेकिन वर्तमान समय में देखा जाए तो नए ग्रहों की नए उपग्रहों की खोज हुई है। तो नए उपग्रह जो है सबसे ज़्यादा किसके उपग्रह हैं, तो सबसे ज़्यादा शनि के हैं। The planets with the most satellite is currently Saturn, मतलब कि वर्तमान में शनि एक ऐसा उपग्रह है जिसके सबसे ज़्यादा उपग्रह उपग्रह हैं। ठीक है, तो हमने क्या देखा कि ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पिंड को उपग्रह कहते हैं और सबसे ज़्यादा उपग्रह वाला पिंड जो है वर्तमान समय में वो शनि है। अब अगला हम बात कर लेते हैं कि मानव निर्मित उपग्रह क्या होता है, यानी ह्यूमन मेड सैटेलाइट के बारे में समझने का प्रयास कर लेते हैं। तो human made satellite is an artificial body, मतलब कि मानव निर्मित उपग्रह जो होता है वो एक कृत्रिम पिंड है, ठीक है, जो कि मानव के द्वारा निर्मित किया निर्माण किया जाता है। यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने एवं पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। अब देखिए जो मानव निर्मित जो उपग्रह होते हैं वो एक कृत्रिम पिंड कहलाते हैं और यह वैज्ञानिकों के द्वारा इसका निर्माण किस लिए किया जाता है, ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए और पृथ्वी के संचार माध्यम के लिए, यानी it is design by scientist to gather information about the universe और फॉर कम्युनिकेशन, मतलब संचार माध्यम की जानकारी के लिए, संचार माध्यम की सहायता के लिए या फिर ब्रह्मांड की जानकारी प्राप्त करने के लिए मानव निर्मित सैटेलाइट का यानी ह्यूमन मेड सैटेलाइट का निर्माण किया जाता है साइंटिस्टों के द्वारा। अब देखिए अगला पॉइंट हमारा है कि इस रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में, इसे जो होता है वो रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाता है और यह पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है, यानी it is carried by the rocket and placed in the orbit around the earth. तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखिए अगर आप बात की जाए तो सम सैटेलाइट की, तो यहाँ पे some of the Indian satellite in space are INSAT, IRS और एडुसैट, E D U S A T, ठीक है, एसेक्टा, इस प्रकार के जो मानव निर्मित उपग्रह कहलाते हैं। एक बार फिर से समझ लेते हैं, ठीक है। देखिए हमने ग्रहों के बारे में क्या देखा था कि नील आर्मस्ट्रांग इक्कीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चंद्रमा की सतह पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे। उपग्रह के बारे में हमने देखा था कि ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पिंड को उपग्रह कहते हैं। साथ ही साथ में सबसे ज़्यादा उपग्रह वाला ग्रह जो है वो वर्तमान में शनि है। अब मानव निर्मित उपग्रह के बारे में यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। तो ह्यूमन मेड सैटेलाइट के बारे में समझने का प्रयास करें तो जो मानव निर्मित उपग्रह होते हैं, यह मानव निर्मित उपग्रह एक कृत्रिम पिंड है, यह एक कृत्रिम पिंड है और यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने एवं पृथ्वी के संचार माध्यम को समझने में प्रयास किया जाता है। ठीक है, अब क्या होता है कि जो मानव निर्मित उपग्रह होते हैं इसे रॉकेट के द्वारा अंतरिक्ष में भेजा जाता है और पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है। अगर एग्जाम्पल की बात किया जाए तो इनसैट, आईआरएस और एडुसैट इसके एग्जाम्पल है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होंगी। अब क्षुद्र ग्रह के यहाँ पे बात कर लिया जाता है, यानी एस्टेरॉयड क्या होते हैं।
तारों, ग्रहों और उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे छोटे आकाशीय पिंड क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं। यानी apart apart from the stars, planets and satellites there are numerous tiny body which also move around the sun. ठीक है, सौरमंडल में ये मंगल एवं बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में है, ये भी सूर्य की परिक्रमा करते हैं। They are found, they are found between the orbits of Mars and Jupiter. Scientists are of the view that asteroid are part of the planet which exploit, uh, which exploded many years back. मतलब यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है, एक बार थोड़ा सा समझ लेने का प्रयास करते हैं कि ये हमारा, देखिए यहाँ पे तारों, सूर्य, ग्रह, देखिए यहाँ पे तारों, ग्रहों और उपग्रहों के अतिरिक्त जो होते हैं वो अतिरिक्त छोटे-छोटे आकाशीय पिंड होते हैं। ठीक है, धूल के कण हो गए, उसमें गैसियस पार्टिकल्स भी होते हैं। यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है अनेक क्षुद्र ग्रह होते हैं। ठीक है, अब ये बताया गया है कि ये मंगल, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। देखिए तो मंगल एवं बृहस्पति के बीच में यहाँ पे देखिए अनेक प्रकार के छोटे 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 क्या होते हैं, यहाँ पर क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं, जो कि पृथ्वी का, ओ माफ़ कीजिएगा, जो कि सूर्य का चक्रण भी करते हैं एक निश्चित कक्षा में। अब देखिए यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि जो साइंटिस्ट है वो ये बताते हैं कि जो मान लीजिए ये मंगल है, बृहस्पति है, तो इसके बीच में कोई ना कोई यहाँ पे कोई ना कोई ग्रह रहा होगा जो कि बहुत करोड़ों वर्ष पहले जो है वो टूट गया होगा, तो वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में, छोटे-छोटे पार्टिकल्स में जो है वो डिवाइड हो गया होगा। ठीक है, इस प्रकार से तो धूल के कण, ठीक है, इस प्रकार से डिवाइड हो गया होगा, जो, जो कि धूल के कण एक निश्चित बेल्ट में आकार में आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ें बताने की कोशिश की गई है कि सौरमंडल में ये मंगल और बृहस्पति के कक्षाओं के बीच में स्थित है एवं ये भी सूर्य की परिक्रमा करते हैं। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी आई थिंक। तो ये क्षुद्र ग्रह समझ में आ गया। अब उल्का पिंड को समझने का प्रयास करते हैं। उल्का पिंड क्या होते हैं? सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे-छोटे टुकड़े को उल्का पिंड कहते हैं। The small pieces of the rocks which move around the sun are called meteorites. ठीक है, मतलब कि सूर्य के चारों ओर, सूर्य के चारों ओर पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़ों का जो उल, उल्का पिंड कहलाते हैं। ठीक है, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे-छोटे टुकड़े को उल्का पिंड कहते हैं। The small pieces of the rocks which move around the sun are called meteorite. मतलब मान लीजिए यहाँ पे ये सूर्य हो गया, ये बुध, शुक्र, पृथ्वी, इस प्रकार से। तो बुध और शुक्र के यहाँ पे बीच में अनेक प्रकार के छोटे-छोटे पत्थर, छोटे-छोटे धूल के कण, छोटे-छोटे क्या होते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे अनेक प्रकार के जो है वो धूल के कण, गैसियस पार्टिकल्स होते हैं जो कि सूर्य का चक्कर लगाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, उल्का पिंड कहते हैं। ठीक है, उल्का पिंड कहते हैं। और क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं? अब देखिए यहाँ पे, वहाँ पे उसके आगे पीछे ग्रह लगा है, तो क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, ये मंगल एवं बृहस्पति के बीच स्थित होते हैं जो कि सूर्य का चक्कर लगाते हैं। ठीक है, छोटे-छोटे ये भी पत्थर के टुकड़े होते हैं जो कि सूर्य का चक्कर लगाते हैं। साइंटिस्ट कहते हैं कि बहुत साल पहले यहाँ पर इसके बीच में कोई ग्रह रहा होगा कि जो कि टूट गया है, जिसके टूटने की वजह से छोटे-छोटे ये पार्टिकल्स में हो गया है, टूट गया है। अब यहाँ पे क्या बताया गया है कि उल्कापिंड क्या होते हैं, ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े उल्कापिंड कहलाते हैं। अब यहाँ पे बात किया जाए, देखिए यहाँ पे क्षुद्र ग्रह थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए हम यहाँ पे एक बार रिवाइज करा दे रहे हैं कि क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, एस्टेरॉयड क्या होते हैं। तारों, ग्रहों और उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे छोटे आकाशीय पिंड क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं। जो आकाशीय पिंड होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे जो ग्रह होते हैं, छोटे छोटे जो पिंड होते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, आकाशीय पिंड कहते हैं। इनकी स्थिति जो होती है वो मंगल एवं बृहस्पति के बीच की होती है। अब देखिए उल्कापिंड हमने क्या देखी लिया कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं वो उल्कापिंड कहलाते हैं। कभी कभी ये अपने पथ पथ से भटक कर पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं और कुछ वायुमंडल में ही घर्षण से समाप्त हो जाते हैं। यहाँ पे क्या बताने की कोशिश की गई है कि sometimes these meteoroids comes near the earth and tend to drop upon it and during the process due to frictions with with the air they get heated to burn and causes of the flash and light. देखिए जिसे हम कहते हैं टूटता हुआ तारा। मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है, हमने क्या माना कि यहाँ पे ये हमारी आ, देख लीजिए यहाँ पे ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है। अब पृथ्वी मान लीजिए अंतरिक्ष से जो छोटे छोटे उल्का पिंड होते हैं, कई बार क्या होता है कि वो ग्रह वो जो होते हैं वो चक्कर लगाते लगाते अब यहाँ पे मेटेरॉइड होते हैं, मतलब उल्का, यहाँ पे उल्का पिंड होते हैं, ठीक है। उल्का पिंड क्या होता है, कई कई बार क्या होता है कि अपने पथ से भ्रमित होकर, पथ से भटक करके ये पृथ्वी की कक्षा में आ जाते हैं। अब देखिए, अब जब होते हैं, जब पृथ्वी की कक्षा से बाहर होते हैं, पृथ्वी की कक्षा से बाहर होते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं, मेटेरॉइड, ठीक है, मेटेरॉइड कहते हैं, ठीक है, आर ओ आई डी. अब जब ये पृथ्वी की कक्षा में आ जाते हैं, पृथ्वी की कक्षा में आ जाते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं, मेट्योर, ठीक है, मेट्योर कहते हैं। अब ये पृथ्वी की सतह पर जब गिर जाते हैं या फिर गड्ढे का निर्माण करते हैं तो क्या कहते हैं, मेटेओराइट, ठीक है, मेटेओराइट। अब देखिए यहाँ पे अब डी है, यहाँ पे टी हो गया। तो ये तमाम प्रकार की जो है उल्का पिंड के जो स्थिति के अनुसार उसका नामकरण किया गया है कि मेटेओराइट, मेटेओर और मेटेओराइट, ठीक है, ड, योर और ट, ठीक है। तो यह देखिए क्या बताया गया है, मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई, ये हमारा आकाश हो गया, ठीक है। आकाश से जो है छोटे छोटे जो उल्का पिंड जब अपने पथ से भ्रमित होते हैं तो वो क्या होते हैं, पृथ्वी की कक्षा में आते हुए आते हैं। अब क्या होगा कि पृथ्वी की कक्षा में आ गए तो वो क्या करेंगे कि पृथ्वी की कक्षा में जैसे एंटर करेंगे तो यहाँ पे धूल के कण, कंकड़, पत्थर जो छोटे छोटे पार्टिकल्स, छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं वो वायुमंडल में उपस्थित होते हैं। तो अब क्या होगा कि ये उल्का पिंड जो होते हैं इनसे घर्षण करते हुए, किससे, वायु से, छोटे छोटे धूल के कण से घर्षण करते हुए आते हैं। तो आप पता होगा कि घर्षण करने से आग उत्पन्न होती है। अब क्या होता है कि ये मेटेराइट जो होते हैं, जो मेटेर होते हैं, अब ये जलने लगते हैं, ठीक है, जलने लगते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, टूटता हुआ तारा। ये तारा नहीं होते बेसिकली। अगर एक तारा टूट जाएगा तो आपको ध्यान में रखना हो, होना चाहिए कि ये पृथ्वी को पूरा समाप्त रखने, समाप्त करने की क्षमता रखता है, ठीक है।
तो ये तारा नहीं थे, ये उल्कापिंड होते हैं जो कि पृथ्वी पर आते ही, पृथ्वी पर घर्षण के माध्यम से जब वो आ, क्या होता है कि कई उल्कापिंड जो होते हैं वो पृथ्वी पर आ, आने से पहले ही घर्षण घर्षण करके वहाँ पर जल के राख हो जाते हैं। और क्या होता है, कई कई बड़े, कई बार क्या होता है कि कई बड़े बड़े उल्कापिंड जो होते हैं, ठीक है, आकार में जो बहुत बड़े होते हैं, वो पृथ्वी पर आते हैं तो बहुत बड़ा गड्ढा कर देते हैं। ठीक है, आपको ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए। अब देखिए अगला पॉइंट है कि किंतु कभी किंतु कुछ पृथ्वी से टकराकर जैवमंडल की भारी नुकसान पहुंचाते हैं एवं पृथ्वी की सतह पर गहरे गड्ढे का निर्माण करते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें अभी तक हमने पढ़ी है। आगे देखते हैं, एक बार फिर से देख लेते हैं कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं वो उल्कापिंड कहलाते हैं और कभी कभी ये अपने पथ से भटककर पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर जाते हैं। कुछ वायुमंडल में ही घर्षण से समाप्त हो जाते हैं और बताया गया कि लेकिन कुछ पृथ्वी से टकराकर जैवमंडल को भारी नुकसान करते हैं एवं पृथ्वी की सतह पर गहरे गड्ढे का निर्माण करते हैं। देखिए इस प्रकार से बताया गया है कि जब वो स्पेस में होता है, देखिए यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया कि जब वो स्पेस में होता है उल्कापिंड तो उसे हम क्या कहते हैं, मेटेराइट कहते हैं। ठीक है, अब वो जैसे ही पृथ्वी की कक्षा में एंटर करता है, एटमॉस्फेयर में एंटर करता है, तो उसे हम मेट्योर कहते हैं। और वो जैसे ही पृथ्वी की स्थल स्थल पर गिरता है या फिर गहरे गड्ढे का निर्माण करते हैं तब उसे हम क्या कहते हैं, मेटेोराइट। ठीक है, मेटेोराइड, मेट्योर और मेटेोराइट्स, ये चीज़ आपको समझने का प्रयास करना है। अब अगला हमारा ब्रह्मांड के बारे में पढ़ेंगे, तो यानी ब्रह्मांड यानी universe. All existing matter and space considered as a whole the cosmos, मतलब कि ऐसी सभी चीज़ें, ऐसे सभी मैटर्स जो कि स्पेस में कंसीडर्ड, जो कि पूरे ब्रह्मांड में स्थित है, उसे हम क्या कहते हैं, मतलब कि एग्जिस्टिंग मैटर एंड स्पेस। तो जो मैटर और स्पेस जो कंसीडर्ड है पूरे संसार में, उसे क्या कहते हैं, ब्रह्मांड कहते हैं। All existing matter and space considered as a whole the cosmos. आकाशगंगाएं क्या होती हैं, गैलेक्सी के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पे। अब देखिए most topic, most important topic है कि आकाशगंगाएं क्या होती है, गैलेक्सी क्या होती है। खुले आसमान में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली सफ़ेद पट्टी की तरह दिखाई देने वाली करोड़ों तारों की समूह आकाशगंगा कहलाती है। जैसे हमारी दुग्ध मेखला क्या है, हमारी आकाशगंगा है। अब देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है कि एक आसमान में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली सफ़ेद पट्टी की तरह दिखाई देने वाली करोड़ों तारों के समूह को आकाशगंगा कहते हैं। A galaxy is a huge system of billions of stars and clouds of dust and gases. मतलब यहाँ पे ये बताने की कोशिश किया गया है कि, कि जो हमारा आकाशगंगा होता है वो लाखों करोड़ों जो होता है वो बादलों, डस्ट पार्टिकल्स यानी धूल कण, धूल के कण और गैसेस का सम्मिश्रण होता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए अब यहाँ पे कई तारे हो गए, कई ग्रह हो गए, कई उपग्रह हो गए, कई धूल के पार्टिकल्स हो गए, कई गैस गैस हो गए। तो ये एक जो पट्टी है ये क्या होगी, ये आकाशगंगा का निर्माण करेगी। अब जैसे इसी प्रकार से तमाम प्रकार के आकाशगंगाएं पाई जाती हैं। जैसे हमारा सिर्फ एक आकाशगंगा की बात किया जाए तो हमारी जो आकाशगंगा है जिसमें हम निवास करते हैं, जिसमें हमारे तारे जैसे सूर्य होगा, अन्य ग्रह जो आठों ग्रह हैं आदि तमाम प्रकार के सौरमंडल, साथ ही साथ में उसके आसपास उल्का पिंड क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। तो इसके समूह को हम क्या कहते हैं, दुग्ध मेखला आकाशगंगा कहते हैं इसे हम अपनी। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से पूरे ब्रह्मांड में हजारों लाखों करोड़ों आकाशगंगाएं हैं जो कि पूरे ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। इस प्रकार समझने का प्रयास करते हैं कि खुले आसमान में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली सफ़ेद पट्टी की तरह दिखाई देने वाली करोड़ों तारों की समूह आकाशगंगा कहलाती है। मतलब the galaxy huge system of billions of stars and clouds and dust and gases. मतलब कि बिलियंस, देखिए यहाँ पे बताया गया कि ह्यूज सिस्टम से billions of stars and clouds and dust, dust particles and gases. ठीक है, इसमें गैसों के असंख्य बादल भी पाए जाते हैं। Numerous clouds of the gases, these gases are also found. सौरमंडल जो है वो मिल्की वे आकाशगंगा के ही भाग है। ठीक है, our solar system is a part of Milky Way galaxy. लाखों आकाशगंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करते हैं, जो कि अभी हमने ने, ने, बात किया है कि हजारों आकाशगंगाएं जो है, लाखों आकाशगंगाएं मिलकर जो है वो ब्रह्मांड का निर्माण करती है। सिर्फ हमारी एक आकाशगंगा जिसमें हम मिल्की, यहाँ पे क्या बताया गया है कि मिल्की वे जिसे गैलेक्सी कहते हैं, यानी सौरमंडल मिल्की वे जिसे हम आकाशगंगा कहते हैं अपनी, ठीक है, तो ऐसे लाखों आकाशगंगाएं हैं जो कि मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती है। ये सभी आकाशगंगाएं एक दूसरे से लगातार दूर जा रही है। देखिए हबल स्कोप के द्वारा पता लगाया गया था कि जो सभी आकाशगंगाएं हैं अब लगातार समय के अनुसार जो है ये एक दूसरे से दूर होती चली जा रही है और अर्थात हमारे असीमित ब्रह्मांड का लगातार विस्तार हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे ये बताया गया कि all these galaxies are consistently moving away from the each other, thus our thus our thus our ultimated universe is consist, माफ कीजिएगा, कंसिस्टेंटली एक्सपेंडिंग। मतलब ये बताने की कोशिश की गई है कि ये सभी आकाशगंगाएं जो होती हैं, जैसे दुग्ध मेखला आदि तमाम प्रकार की जो आकाशगंगाएं हैं, आकाशगंगाएं क्या होती है कि ग्रह, तारों, उपग्रह एवं गैलेक्सी, ठीक है, डस्ट पार्टिकल्स, गैसेस के जो क्लाउड्स, मतलब गैसेस के जो क्लाउड होते हैं उनका सम्मिश्रण ही जो कहलाता है वो आकाशगंगा कहलाता है। अभी हमने देखा था। तो क्या बताया गया कि जो आकाशगंगाएं एक दूसरे से बहुत दूर जा रही हैं, ठीक है, अब हमारे संसार का क्या हो रहा है, विस्तार हो रहा है। ये हबल स्कोप के द्वारा पता लगाया गया था। यहाँ पे क्या बताने की कोशिश की गई है, एक बार फिर से देख लेते हैं। ब्रह्मांड क्या होता है कि all existing matter and space considered as a whole the cosmos. आकाशगंगा के बारे में क्या पढ़ा हमने, गैलेक्सी की खुले आसमान में एक ओर से दूसरी ओर फैली हुई सफेद पट्टी की तरह दिखाई देने वाली करोड़ों तारों के समूह आकाशगंगा कहलाती है। मतलब कि a galaxy huge systems of billions billions of stars and clouds of dust, ठीक है, यानी धूल के बादल और लाखों लाखों स्टार, धूल के बादल और गैसेस जो होते हैं वो उनका जो, उनका जो कलेक्शन होता है, उनका जो सम्मिश्रण होता है, उनका जो ग्रुप होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है? आकाशगंगा कहलाता है। सौरमंडल मिल्की वे आकाशगंगा कहलाता है। सौरमंडल जो हमारा जो सौरमंडल है, जो पृथ्वी और आठ ग्रह हैं, वो मिल्की वे आकाशगंगा का ही भाग है, ठीक है। मिल्की वे जो कि हमारा, हमारा आकाशगंगा है। लाखों आकाशगंगाएं मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। ये सभी आकाशगंगाएं एक दूसरे से लगातार दूर जा रही हैं, अर्थात हमारे असीमित ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है, ठीक है। देखिए इस प्रकार से एक बार समझाने की कोशिश की गई है। अब यहाँ पे ये चीज़ें समझाने के प्रयास किया गया है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे, जैसे बुध, शुक्र, पृथ्वी, पृथ्वी और मंगल, ये चार ग्रह जो होते हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, इसे हम आंतरिक ग्रह कहते हैं, ठीक है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ठीक है, सूर्य के बहुत नज़दीक होते हैं। इस कारण, इस कारण ये पदार्थ देखिए चट्टानों के बने होते हैं। देखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल जो है, ये चारों जो ग्रह हैं ये पृथ्वी के अत्यंत निकट हैं, इसलिए ये नज़दीक होते हैं और ये चट्टानों के बने होते हैं और इसे क्या कहते हैं? आंतरिक ग्रह कहते हैं। जबकि बाह्य ग्रह किसे कहते हैं? तो ये देखिए शनि, ठीक है, यूरेनस, देखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल तो हो गया। अब बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण जो है ये बाह्य ग्रह की श्रेणी में आते हैं। तो ये सूर्य से बहुत दूर होते हैं, ये बहुत बड़े आकार के होते हैं और ये गैस और तरल पदार्थों से बने होते हैं, ठीक है। यहाँ पे दो चीज़ें हमने डिस्कशन की है कि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल ये चार ग्रह ऐसे हैं जो कि सूर्य के बेहद निकट हैं, इसलिए ये चट्टानों के बने होते हैं, ये चट्टानों के बने होते हैं और इन्हें आंतरिक ग्रह की संज्ञा दी गई है। जबकि बृहस्पति, शनि और अरुण एक ऐसे ग्रह हैं ये जो कि आकार में बहुत बड़े होते हैं और ये गैसों एवं तरल पदार्थों के बने होते हैं, इन्हें हम बाह्य ग्रह कहते हैं। अब देख लीजिए, थोड़ा सा इसमें देख लीजिएगा कि बुध जो है पृथ्वी के सबसे निकट है, थोड़े से एक बार डिस्कशन कर लीजिएगा कि सूर्य के सबसे निकट है, ये अट्ठासी दिन में लगाता है, ठीक है, सूर्य का एक चक्कर। शुक्र जो है वो दो सौ, दो सौ छप, दो सौ प-, दो सौ पैंसठ दिन में लगाता है, तीन सौ पैंसठ दिन में जो है पृथ्वी हमारी लगाती है, ठीक है, तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे, छः चौका चौबीस, जो कि एक लीप, लीप ईयर में आता है, ठीक है। मंगल जो है वो छः सौ सत्तासी दिन में लगाता है, जबकि बृहस्पति जो है वो ग्यारह साल, लगभग ग्यारह महीने में लगाता है, लगभग बारह साल में अगर बा, बात किया जाए, ठीक है। और शनि वही बात किया जाए तो दस घंटे देखिए यहाँ पे बताया गया है कि बीस साल पाँच महीने में लगाता है शनि। इसी प्रकार से जो है बताया गया तमाम प्रकार की जानकारी जो है यहाँ पे कलेक्शन किया गया है, ठीक है। तो आंतरिक ग्रह, बाह्य ग्रह, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल जो है ये सूर्य के बेहद निकट है और ये चट्टानों के बने हैं, इन्हें हम आंतरिक ग्रह कहते हैं। जबकि बृहस्पति, शनि और अरुण जो है वो बाह्य ग्रह की संज्ञा में आते हैं और ये गैस एवं तरल पदार्थों के बने होते हैं और ये सूर्य से बहुत दूर होते हैं।
अब देख लीजिए एक एक स्थिति यहाँ पे बताया गया है कि देखिए यहाँ पे किस प्रकार से दर्शाया गया है, एक बार थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे जो हमने बताया था कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये तो आठ ग्रह हो गए जो कि निर्माण करते हैं। इसके आगे एक विशेष प्रकार के पट्टी पाई जाते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, क्यूपर क्यूपर बेल्ट कहते हैं और ओरट क्लाउड कहते हैं, ठीक है। इसके आगे वाली पट्टी को ओरट क्लाउड कहते हैं। आगे हम देखने का प्रयास करेंगे सौरमंडल में पृथ्वी को समझने का प्रयास करेंगे। सौरमंडल यानी earth in the solar system, सौरमंडल में पृथ्वी, किन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं। अब देखिए थोड़ा सा इसमें हम इस रिलेटेड जो अभी एमसीक्यू लगा देते हैं। देखिए किन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं, जिनके पास अपनी स्वयं की ऊष्मा एवं प्रकाश होता है उसे हम क्या कहते हैं, तारा कहते हैं। अभी हमने पढ़ा भी था। अगला हमारा है कि देखिए निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी एक ग्रह है तथा यह अपना संपूर्ण प्रकाश एवं ऊष्मा सूर्य से प्राप्त करती है, ठीक है, ये तो सही चीज़ है कि पृथ्वी एक ग्रह है जो, जो कि अपना संपूर्ण प्रकाश एवं ऊष्मा सूर्य से प्राप्त करती है। पृथ्वी सूर्य से दूरी के हिसाब से चौथा ग्रह है, जबकि आपको पता होगा कि तीसरा ग्रह है, दूरी के हिसाब से तीसरा, आकार के हिसाब से पांचवा ग्रह है। तो केवल ऑप्शन एक ही सही होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के अनुसार आकार आधार पर ग्रहों की सही क्रम को चुनिए। तो देखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि और अरुण, वरुण, आपको ये चीज़ें पता होगी, तो ऑप्शन डी हमारा जो होगा वो सही हो जाएगा। अगला हमारा है कि सौरमंडल के ग्रह जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं उनके रास्ते आकार मिलते हैं, ठीक है। जो सौरमंडल में जो ग्रह होते हैं वो जो सूर्य का चक्कर लगाते हैं वो दीर्घ वृत्ताकार में चक्कर लगाते हैं, आपको पता होगा, ठीक है। अगला हमारा देखते हैं कौन से वे दो ग्रह हैं जिनका सौरमंडल जो जिनका सौरमंडल के अन्य ग्रह की तुलना में परिक्रमण विपरीत दिशा में होता है, ठीक है। तो शुक्र और अरुण एक दो ऐसे ग्रह हैं जो कि अन्य ग्रहों की उपेक्षा उल्टी ग्रह उल, उल्टी दिशा में जो है वो परिभ्रमण करते हैं, ठीक है। अगला हमारा है देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। उपग्रह अपने अपने ग्रह की परिक्रमा करते हैं, साथ ही साथ ही साथ सूर्य की भी परिक्रमा करते हैं, सही बात है, ठीक है। पृथ्वी के उपग्रह चंद्रमा का व्यास के व्यास से आधा है, गलत बात। पृथ्वी के उपग्रह चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास से आधा है। देखिए वन फोर्थ हमने बात किया था, तो ऑप्शन ए हमारा जो होगा वो सही हो जाएगा, ठीक है। अगला हम देखते हैं नौ निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। उपग्रह अपने कक्ष का देखिए उपग्रह अपने ग्रह की परिक्रमा करते हैं, साथ ही सूर्य का परिक्रमा करते हैं, ये तो बात सही है। और पृथ्वी के उपग्रह चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का आधा, ये चीज़ें गलत है, तो ओनली एक सही होगा जो कि अभी हमने डिस्कशन किया था। अगला हमारा आठवां क्वेश्चन है कि पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है, अभी तक हमने पढ़ा था। क्यों? क्योंकि ये सत्ताईस दिनों में अपने अपने कक्षा में साथ ही साथ में पृथ्वी का भी एक चक्कर लगा लेता है। इसका कारण दिया गया है, नहीं रीजन दिया गया है कि चंद्रमा के चंद्रमा के द्वारा पृथ्वी एक चक्कर पूरा करने, देखिए चंद्रमा के द्वारा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में लगने वाला समय अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने लगने वाला समय से अधिक होता है, जबकि हमने देखा था कि 27 दिन में वो अपना चक्कर पूरा कर लेता है। ये सही है, लेकिन आर जो है वो गलत है।
अब यहाँ पे अध्याय हमारा एक समाप्त होता है। अध्याय दो को यहाँ पे हम, यहाँ पे अध्याय दो की तरफ हम यहाँ पे बढ़ेंगे। तो हम अध्याय दो में हम क्या पढ़ेंगे, अध्याय दो में यानी चैप्टर टू में हम पढ़ेंगे ग्लोब अक्षांश एवं देशांतर के बारे में पढ़ेंगे, यानी ग्लोब लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड के बारे में यहाँ पे हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो एक बार समझने का प्रयास करते हैं कि इसके बारे में हम क्या क्या चीज़ें पढ़ेंगे, अध्याय दो में हम क्या क्या पढ़ेंगे। तो ग्लोब यानी अक्षांश एवं देशांतर पढ़ेंगे, इसमें अंदर लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड पढ़ेंगे। उद्देश्य यानी हम इसके अंतर्गत, इस अध्याय के अंतर्गत हम क्या क्या चीज़ें पढ़ेंगे, तो ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, यानी इन्फॉर्मेशन अबाउट द यूनिवर्स, ग्रहों की जानकारी यानी प्लेनेटरी इन्फॉर्मेशन, सूर्य की जानकारी और ब्रह्मांड संबंधी परिभाषा एवं शब्दावली को पढ़ने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलिए अक्ष के बारे में पढ़ते हैं। अक्ष क्या होता है? एक ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में स्थिति होती है। देखिए, a needle is a fixed through the globe in a tight manner which is called its axis. मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी हो गई और हमारी पृथ्वी जो है इस प्रकार से थोड़ा झुकी हुई है। ये हमारा विषुववृत्त है, ठीक है, जीरो अक्षांश है जिसको हम आगे भी पढ़ेंगे। तो ये हमारी पृथ्वी जो है इतने डिग्री पर झुकी हुई है, ठीक है। तो ये जो नीडल्स होती है जो कि रिप्रेजेंट करती है किसकी, a needle is fixed through the globe is tight manner is title, माफ कीजिएगा, टिल्टेड मैनर, ठीक है, which is called its axis. मतलब कि एक ऐसी नीडल्स, ठीक है, एक ऐसी फिक्स्ड नीडल जो कि उसके झुकाव को प्रदर्शित करती है, वो अक्ष उसका कहलाती है। क्या कहलाती है? वो अक्ष कहलाती है। अब देखिए, माफ कीजिएगा, एक बार फिर समझ लीजिएगा, a needle is a fixed through, a needle is a fixed through, मान लीजिए हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है, a needle is a fixed through globe is tilted manner which is called the axis. मतलब एक ऐसी नीडल्स, एक ऐसी सुई जो कि पृथ्वी के झुकाव को रिप्रेजेंट करती है, उसे अक्ष कहते हैं, ठीक है। अगला हमारा पॉइंट क्या है कि ग्लोब, ग्लोब को इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है। ग्लोब को इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की तरफ घुमाया जा सकता है। मान लीजिए जैसे हमारा ये ग्लोब हो गया, ठीक है, इस प्रकार से हमारी पृथ्वी झुकी है तो ये, ये ग्लोब हो जाएगा। अब इसको हम रोटेट कर सकते हैं जिस प्रकार से हमारी पृथ्वी घूमती है, ठीक है, पृथ्वी क्या होती है, पश्चिम से पूर्व, पूर्व की तरफ घूमती है, तो पश्चिम से पूर्व की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं घुमा के। अब यहाँ पे क्या बताया गया, पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं होती है, यह अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती हुई एक काल्पनिक रेखा है, ठीक है। There is no real, the real earth has no such as needle, it moves around its axis which is a imaginary line. मतलब यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि सुई में आप ऐसा इमेजिन मत कीजिए कि पृथ्वी में सचमुच में एक ऐसी नीडल्स है। नीडल्स नहीं है, वो एक काल्पनिक रेखा है जो अपने एक्सिस पे इस प्रकार से चारों तरफ है, जो है पश्चिम से पूर्व की तरफ, पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है, पश्चिम से पूर्व की तरफ इस तरह से रोटेट करती है। तो ये चीज़ें बताई गई। क्या अभी तक हमने क्या पढ़ा कि देखिए, a needles is a fixed through the globe is a tilted manner which is a called it axis, और ग्लोब की सुई चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है। पृथ्वी पर वास्तव में ऐसी कोई सुई नहीं होती है, यह अपने अक्ष पर चारों ओर घूमती है, जो एक काल्पनिक रेखा है। अगला हम देख लेते हैं विषुवत वृत्त क्या होता है, यानी इक्वेटर को समझने का प्रयास करते हैं। एक काल्पनिक रेखा जो ग्लोब को दो, दो बराबर भागों में बांटता है। An imaginary line running on the globe divided into two parts of two equal parts. मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी हो गई। अब इसके बीचों बीच एक ऐसा, एक ऐसी काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो भागों, उत्तर हेमिस्फीयर, नॉर्थ हेमिस्फीयर, ठीक है, और साउथ हेमिस्फीयर, यानी उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में जो, जो रेखा बांटती है उसे हम क्या कहते हैं, विषुवत वृत्त कहते हैं। एक बार फिर समझने का प्रयास करते हैं, काल्पनिक रेखा जो ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है, an imaginary line running on the globe divide into two parts, two equal parts, it's called equator. यानी एक ऐसी काल्पनिक रेखा जो कि पृथ्वी को दो भागों यानी नॉर्थ हेमिस्फीयर, उत्तरी अक्ष, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में बांटती है दो बराबर भागों में, उसे हम विषुवत वृत्त कहते हैं। पृथ्वी के उत्तर में स्थित आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिण वाले भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं, यानी the northern half of the earth is known as the northern hemisphere and the southern, at the southern hemis, माफ कीजिएगा, and the southern half of known as the southern hemisphere. यह दोनों बरा-, ये दोनों बराबर आधे भाग होते हैं। इस प्रकार विषुवत वृत्त पृथ्वी को एक काल्पनिक वृत्त बनाती है, ठीक है। They are equal halves, therefore the equator is an imaginary circular line. मतलब यहाँ पे ये चीज़ें बताने की कोशिश की गई है कि आप मान लीजिए ये पृथ्वी हो गई हमारी, अब हमारी एक ऐसी काल्पनिक रेखा है जो कि हमारे पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, उसके उत्तर को उत्तरी अक्षांश यानी नदर्न हेमिस्फीयर और दक्षिण को दक्षिणी अक्षांश जिसको हम सदर्न हेमिस्फीयर कहते हैं, ठीक है, ये चीज़ बताई गई है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि काल्पनिक रेखा जो ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है विषुवत वृत्त कहलाती है। पृथ्वी के उत्तर में स्थित आधे भाग को उसका उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिण वाले भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। जबकि यहाँ पे ये बताया गया तीसरा पॉइंट कि ये दोनों बराबर आधे भाग होते हैं। इस प्रकार विषुवत वृत्त पृथ्वी पर एक काल्पनिक वृत्त बनाती है, ठीक है। अगला हम अक्षांश की बात कर लेते हैं। अक्षांश क्या होता है, नहीं लैटिट्यूड क्या होता है। तो विषुवत वृत्त ध्रुव तक, विषुवत वृत्त से ध्रुव तक स्थित सभी वृत्तों के अक्षांशों को कहते हैं। देखिए एक बार थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए कि विषुवत वृत्त से ध्रुव तक स्थित सभी वृत्तों को अक्षांश कहते हैं। All parallel circles from the equator up to the poles are called parallel of latitudes. Latitudes are measured in degree, ठीक है।
ये पृथ्वी हो गई हमारी, ठीक है, पृथ्वी हो गई, ये हमारा क्या हो गया, जीरो डिग्री से, ठीक है, यानी जीरो अक्षांश यानी प्रधान मध्यमान रेखा या फिर विषुवत, ठीक है। इसको तमाम प्रकार के देखिए यहाँ पे जीरो अक्षांश कह सकते हैं, प्रधान मध्यमान रेखा कह सकते हैं, ठीक है, इक्वेटर कह सकते हैं, विषुवत, विषुवत रेखा। अब देखिए विषुवत रेखा के समांतर, देखिए विषुवत रेखा, रेखा के समांतर खींची गई जो लाइन होती है वो अक्षांश को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है, वो अक्षांश को दर्शाती है। इस बात का समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे क्या बताया गया है कि विषुवत वृत्त से ध्रुव तक सभी वृत्तों को अक्षांश कहते हैं। All parallel circle from the equator up to the poles are called parallel of latitudes. Latitudes are measured in degree, मतलब कि जो लैटिट्यूड्स होते हैं, जो अक्षांश होते हैं, वो डिग्री में मेजर किए जाते हैं। अब क्या बताया गया है कि अक्षांश जो होते हैं विषुवत वृत्त, विषुवत रेखा के समान, विषुवत रेखा के समान खींचे गए रेखाएं जो होती है वो क्या कहलाती हैं, वो अक्षांश कहलाती हैं। और ये जिस प्रकार से ध्रुवों की तरफ जाती हैं इनका जो लंबाई है वो घटता जाता है। और दूसरी अगर देखिए यहाँ पे थोड़ा सा पैटर्न की बात कर लेते हैं। मान लीजिए ये पृथ्वी हो गई, ये हमारी पृथ्वी हो गई, ये हमारा क्या हो गया, विषुवत, विषुवत वृत्त क्या हो गया, विषुवत रेखा हो गया, ठीक है, जीरो अक्षांश प्रधान मध्यमान रेखा। अब यहाँ पे ये भी बताया गया है कि विषुवत रेखा के समांतर, विषुवत वृत्त की जो रेखा है वो उसके समांतर जो खींची गई पैरेलल लाइन है वो अक्षांश कहलाती है। और ये एक इसके अगर, अ, अगर विशेषताओं की बात कर लिया जाए तो ये एक दूसरे को कभी नहीं काटती है, जबकि जिस तरह से, जिस प्रकार से ये ध्रुवों की तरफ बढ़ती जाएंगी इनकी जो लंबाई है वो घटती जाएगी, ठीक है। अगला हमने क्या देखा कि विषुवत वृत्त उत्तर के सभी वृत्तों को उत्तरी अक्षांश और विषुवत वृत्त के समांतर दक्षिणी वृत्त, दक्षिण वृत्तों को दक्षिणी अक्षांश कहते हैं। यानी all parallel north of the equator are called north latitude, similar all parallel south of the equator are called south latitudes. मतलब यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि ये हमारी पृथ्वी है, ये इक्वेटर हो गया हमारा। अब इक्वेटर के उत्तर की तरफ जितने भी रेखाएं हमारा विषुवत वृत्त के समानांतर खींचे जाएंगे उसको नदर्न लैटिट्यूड कहेंगे, यानी उत्तरी अक्षांश कहेंगे। जबकि, ठीक है, जबकि दक्षिण की तरफ विषुवत वृत्त के दक्षिण की तरफ जितने भी, जितने भी विषुवत वृत्त के समानांतर खींची गई जो रेखाएं हैं उनको हम सदर्न लैटिट्यूड कहेंगे, यानी दक्षिणी अक्षांश कहेंगे। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अगला हमारा एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं महत्वपूर्ण अक्षांश, जो कि आपको पता होगा। तो ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, इसके बीचों बीच एक ऐसी लाइन जो कि पृथ्वी के दो बराबर भागों में बांटती है, जिसके उत्तर को उत्तरी अक्षांश, जिसको दक्षिण को दक्षिणी अक्षांश कहते हैं।
अब हमारा जो इक्वेटर होता है वो जीरो डिग्री पर होता है, इससे साढ़े तेईस अंश ऊपर जो होता है वो हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होता है, यानी twenty twenty three point five जो होता है वो नॉर्थ होता है, नदर्न है, यानी जिसे हम कहते हैं क्या कहते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी कर्क रेखा कहते हैं। और विषुवत रेखा के दक्षिण में साढ़े तेईस अंश नीचे जो होता है वो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन होता है, यानी मकर रेखा होता है। अब देखिए इक्वेटर यानी जीरो डिग्री के साढ़े छाछठ अंश, साढ़े छाछठ अंश यानी सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव पर आर्कटिक रेखा होता है, आर्कटिक वृत्त जिसे हम कहते हैं। और नीचे यानी दक्षिण की तरफ जीरो डिग्री से साढ़े छाछठ डिग्री नीचे की तरफ जो होता है रेखा होती है उसे हम अंटार्कटिका कहते हैं, जो साढ़े छाछठ अंश बनाती है। अब सबसे, अब देखिए ये क्या था हमारा अक्ष था, ठीक है। सबसे उत्तरी, सबसे उत्तरी बिंदु को नॉर्थ पोल कहते हैं यानी उत्तरी ध्रुव कहते हैं, और सबसे दक्षिणी ध्रुव को, सबसे दक्षिणी बिंदु को दक्षिणी ध्रुव कहते हैं, जो कि 90 डिग्री पर होती है। 90 डिग्री नॉर्थ पर नॉर्थ पोल होता है और 90 डिग्री साउथ पर साउथ पोल होता है, ठीक है। तो वही चीज़ें हैं, विषुवत वृत्त जीरो डिग्री, उत्तर ध्रुव 90 डिग्री तथा दक्षिण ध्रुव 90 डिग्री, ठीक है। दक्षिण की तरफ अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण अक्षांश समांतर रेखाएं और भी हैं, जैसे उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा साढ़े तेईस अंश पर, दक्षिण में मकर रेखा जो कि साढ़े तेईस अंश पे, विषुवत वृत्त में साढ़े छाछठ अंश जो है वो उत्तर में है, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं आर्कटिक, आर्कटिक वृत्त, और अंटार्कटिक वृत्त साढ़े छाछठ अंश दक्षिण की तरफ। ये चीज़ें आपको समझने का प्रयास करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे किस प्रकार से दर्शाया गया है, थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं कि ये हमारा जो पृथ्वी ग्लोब बना दिया गया है, ये हमारे इक्वेटर है, ठीक है। अब ये हमारे अक्षांश है जो कि इक्वेटर के समानांतर खींचे गए हैं, ठीक है। अब ये हमारे जो नॉर्थ पोल को साउथ पोल से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा है, वे काल्पनिक रेखा जो नॉर्थ पोल से साउथ पोल को मिलाने का कार्य करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, देशांतर कहते हैं। और ये एक दूसरे को, एक दूसरे को नॉर्थ, नॉर्थ पोल पे और साउथ पोल पर काटती हैं, ठीक है। जबकि एक दूसरे से ये क्या होती है, समांतर होती है, ये हमेशा आपस में बराबर होती है ये रेखाएँ। अब इसमें और अक्षांश और देशांतर में क्या देखिए यहाँ पे अंतर क्या होता है। अब अक्षांश की बात किया जाए तो अक्षांश जो होता है वो क्या होता है कि विषुवत रेखा के समानांतर खींची गई रेखाएँ, ठीक है, क्या कहलाती हैं, अक्षांश कहलाती हैं। जबकि नॉर्थ पोल को साउथ पोल से मिलाने वाली जो रेखाएँ होती हैं वे क्या कहलाती हैं, वे देशांतर कहलाती हैं। अब देखिए कि जो अक्षांश होती है वो ध्रुवों पर जिस तरह से हम आगे बढ़ते हैं इनकी लंबाई घटती जाती है, जबकि, जबकि जो देशांतर होती हैं उनकी रेखाएँ, उनकी जो लंबाई है वो समांतर होती हैं, मतलब बराबर होती हैं। और तीसरी बात, ये अक्षांश जो रेखाएँ होती है वो अक्षांश एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं, जबकि आप देख सकते हैं जो देशांतर होती हैं ये ध्रुवों पर एक दूसरे को काटती हैं। तो ये चीज़ें थी जो कि हमने समझ लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए एक बार, यहाँ पे थोड़ा सा एक बार समझने का प्रयास करेंगे कि देखिए यहाँ पे पृथ्वी के ताप कटिबंध को समझने का प्रयास करेंगे, heat zone of the earth को समझने का प्रयास करेंगे। मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई, पृथ्वी से जो जीरो इक्वेटर है इसे हम क्या कहते हैं, विषुवत वृत्त कहते हैं। अब देखिए कर्क रेखा एवं कर्क रेखा क्या है, भारत के साढ़े तेईस, ग्लोब के साढ़े तेईस, माफ़ कीजिएगा, विषुवत वृत्त के साढ़े तेईस अंश उत्तर में उत्तरी कर्क रेखा, विषुवत वृत्त के साढ़े तेईस अंश दक्षिण की तरफ मकर रेखा और कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच के, कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच के बीच के जो यहाँ पे देख लीजिए जो क्षेत्र होता है उसे हम क्या कहते हैं, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र यानी टॉरिड जोन कहते हैं। कर्क रेखा एवं मकर रेखा के बीच के क्षेत्र को टॉरिड जोन कहते हैं, यानी साढ़े तेईस अंश उत्तर में साढ़े तेईस अंश दक्षिण के जो क्षेत्र पाए जाते हैं ग्लोब में उसे हम उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहते हैं। इसी प्रकार से कर्क रेखा यानी साढ़े तेईस अंश से लेकर साढ़े छाछठ अंश यानी आर्कटिक वृत्त, उसी प्रकार से सेम दक्षिण में क्या होता है, साढ़े तेईस अंश दक्षिण में लेकर साढ़े छाछठ अंश अंटार्कटिक वृत्त तक जितने भी क्षेत्र पाए जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र कहते हैं यानी टेम्परेट जोन कहते हैं, नॉर्थ टेम्परेट जोन कहते हैं। साढ़े तेईस अंश कर्क रेखा से लेकर साढ़े छाछठ अंश आर्कटिक वृत्त तक एवं दक्षिण में साढ़े तेईस अंश मकर रेखा से लेकर साढ़े छाछठ अंश अंटार्कटिक वृत्त के बीच के जो क्षेत्र आता है उसे हम क्या कहते हैं, नॉर्थ टेम्परेट जोन यानी शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। जबकि साढ़े छाछठ अंश से नब्बे अंश का जो क्षेत्र होता है यानी उत्तरी उत्तरी ध्रुव को क्या कहते हैं, शीत कटिबंध कहते हैं, उत्तरी शीत कटिबंध कहते हैं, जबकि इसको शीत शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। ठीक है, तो क्या हुआ एक बार हम यहाँ पे फिर समझ लेते हैं कि कर्क रेखा मकर रेखा के बीच के क्षेत्र को उष्ण कटिबंध कहते हैं और कर्क रेखा से साढ़े छाछठ उत्तर और मकर रेखा से साढ़े छाछठ दक्षिण की तरफ जो रेखा जो क्षेत्र पाया जाता है उसे हम शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। एवं नॉर्थ पोल एवं साउथ पोल के जो आ, साउथ पोल में जो जहाँ पे चौबीसों घंटा यानी माफ़ कीजिएगा बारह महीना जो होती है वहाँ पे बर्फ जमी रहती है उसे हम क्या कहते हैं, फ्रीडिज जोन या मतलब शीत कटिबंध क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे वही सेम चीज़ पढ़ लेते हैं कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर के सिर के ऊपर ठीक ऊपर होता है, इसलिए इस क्षेत्र में सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है तथा इसे उष्ण कटिबंध क्षेत्र कहा जाता है। Id the mid day sun is exactly overhead at the least at least one in a year, 21 जून को जो होता है घटना है, on all latitudes between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn the area therefore receive the maximum heat and it's call it is called torrid zone. मतलब समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, अगला हमारा क्या है कि कर्क रेखा तथा मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता है। ध्रुव की तरफ सूर्य की किरणें तिरछी होती हैं। इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं उत्तर ध्रुव में वृत्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा एवं दक्षिणी ध्रुव के बीच वाले क्षेत्र को ताप, तापमान मध्यम रहता है, इसलिए इसे शीतोष्ण कटिबंध कहा जाता है। यानी the mid day sun never shines overhead on any latitudes beyond the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. The angle of the sun rays goes on decreasing toward the poles. As such the areas bounded by the Tropic of Cancer and Tropic uh, and Arctic circles in the northern hemisphere and the Tropic of Capricorn and the Antarctic Circle in the southern hemisphere have a moderate temperate have moderate temperature. These therefore called temperate zone. ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त, देखिए उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त एवं उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणी ध्रुव वृत्त एवं दक्षिणी ध्रुव के बीच, देखिए दक्षिणी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव वृत्त एवं दक्षिणी ध्रुव के बीच के क्षेत्र को बहुत ठंड होता है, क्योंकि यहाँ सूर्य क्षितिज से ज़्यादा ऊपर नहीं आ पाता है, इसलिए ये शीत कटिबंध कहलाते हैं। Area lying between the articles, माफ कीजिएगा, area lying between the Arctic circles and the north pole in the northern hemisphere and the Antarctic circle the south pole in the southern hemisphere are very cold. It is because here the sun does not rise much above the horizon, therefore its rays are always slant, uh, slanting and pro provide less heat. These are therefore called frigid zone, very cold. मतलब कि यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है, एक बार फिर समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी है। अब ये हमारा हो गया विषुवत वृत्त, ठीक है, जीरो अक्षांश इक्वेटर हो गया। साढ़े तीन अंश पे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी कर्क रेखा और मकर रेखा होता है। अब इस पे क्या होता है कि सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है, ठीक है, सूर्य की जो होती है वो सीधी किरणें पड़ती है। तो वर्ष में एक बार जो होता है इसमें सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है। तो बताया गया है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा हीट होता है, इसलिए इसे उष्णकटिबंध क्षेत्र कहा जाता है। जबकि साढ़े तेईस अंश उत्तर से लेकर साढ़े छाछठ अंश आर्कटिक वृत्त तक एवं दक्षिण में साढ़े तेईस अंश मकर रेखा से लेकर साढ़े छाछठ अंश दक्षिण की तरफ अंटार्कटिक वृत्त तक जो क्षेत्र आता है, वहाँ पर जो, जो यहाँ वहाँ पर जो सूर्य की किरणें होती है वो तिरछी पड़ती हैं, ठीक है, तिरछी पड़ती हैं, जो तेईस सितंबर का दिन होता है तिरछी पड़ती हैं, ठीक है, उसको आगे समझने का प्रयास भी करेंगे। तो तिरछी पड़ने की वजह से यहाँ पर शीत ऋतु होती है, ठीक है, प्रॉपर यहाँ पे सन रेज नहीं पड़ पाती हैं। अब यहाँ पे ये बताया गया इस वजह से इसे शीतोष्ण कटिबंध क्षेत्र कहा जाता है, जबकि आर्कटिक वृत्त से लेकर दक्षिणी ध्रुव तक और अंटार्कटिक वृत्त से लेकर उत्तर ध्रुव की तरफ जो क्षेत्र आता है उसे हम क्या कहते हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। यहाँ पर सूर्य की किरणें ना के बराबर पड़ती हैं, इसलिए यहाँ पे फ्रिजिड जोन कहते हैं, शीत कटिबंध कहते हैं। यहाँ पे हमेशा बारह महीना बर्फ जमी रहती है। तो यही इनके कहने का मतलब था, ठीक है। अब देशांतर को समझने का प्रयास करते हैं। देशांतर अभी हालांकि हमने समझ ही लिया था कि, कि किसी स्थान की स्थिति को बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और जानकारियों की आवश्यकता होती है। आप देख सकते हैं कि प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीप एवं हिंद महासागर में स्थित मॉरिशस द्वीप एक ही अक्षांश यानी 20 डिग्री दक्षिण पर स्थित है। उनकी सही स्थिति जानने के लिए यह पता करना होगा कि उत्तर ध्रुव को दक्षिण ध्रुव से जोड़ने वाली संदर्भ रेखा से पूर्व या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है। इस संदर्भ रेखाओं को देशांतरीय यामोत्तर कहते हैं तथा उनके बीच की दूरी को देशांतर के अक्षों में मापा जाता है। प्रत्येक अंश को मिनट में तथा मिनट को सेकंड में तथा विभाजित किया जाता है और ये अर्धवृत्त हैं, ये अर्धवृत्त हैं तथा उनके बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर घटती जाती है एवं ध्रुवों पर शून्य हो जाती है, जहां सभी देशांतरीय यामोत्तर आपस में मिलती है। To fix the positions of the place, it is the necessary to know something more than the latitude of the place. You can see for example that Tonga is island in the Pacific Ocean and the Mauritius Island in the Indian Oceans are situated on the same latitude, example 12 degrees southern, and now in order to locate them precisely we must find out, uh, we must find out how far east or west these places are from a given line of reference running from the north pole to the south pole. These line or references are called the meridian of longitude and the distances between them are measured in the degree of longitude. Each degree is further divided into minutes and minutes into seconds. They are semicircles and the distance between them decreases steadily and polewards until becomes zero at the poles where all the meridian meets. मतलब यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिएगा जो कि हमने ये चीज़ें बताई है। अब देखिए देशांतर जो होता है वो स्थिति का पता लगाने के साथ साथ समय का भी ज्ञात कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ें बताई गई है। मान लीजिए कि ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है। क्या बताया गया है कि मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई। अब पृथ्वी के बारे में बताया गया है कि जो नॉर्थ पोल से साउथ पोल को मिलाने में जो रेखाएं होती है उनमें क्या कहलाती हैं, देशांतर कहलाती हैं, ठीक है। अब ये देशांतर की बात कही गई है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे अब किसी भी किसी भी प्लेस का, किसी भी स्पेसिफिक प्लेस का हमें स्थिति पता लगानी है, उसके समय को ज्ञात करना है, तो हम जानते हैं कि एक डिग्री आगे जाने पर चार मिनट का अंतर आता है, ठीक है। अब मान लिया गया है कि जो एक डिग्री आगे बढ़ने पर समय का बहुत ज़्यादा गैपिंग आता है, जैसे हमारे इंडिया में अगर दिन है तो वहाँ पर किसी और देश में रात होगी, तो वो चीज़ें यहाँ पे समय का ज्ञात लगा करने के लिए लॉन्गिट्यूड महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जैसे मान लीजिए अब ये जो साढ़े बयासी अंश जो होता है, जो कि प्रधान मध्यमान, जो कि मानक समय रेखा कहलाया है, जो कि लंदन के ग्रीनविच से गुज-, होकर गुजरता है, ठीक है, प्रधान मानक रेखा जो जिसको हम कहते हैं ग्रीनविच से होकर गुजरता है, ठीक है, ग्रीनविच से, लंदन के ग्रीनविच से होकर गुजरता है। तो ये चीज़ यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है कि एक डिग्री, एक डिग्री क्या बताया गया कि एक डिग्री पूर्व की तरफ बढ़ने पर जो है समय, मान लीजिए हम यहाँ पर किसी, ये पृथ्वी हो गई हमारी, ठीक है, पृथ्वी से मान लीजिए ये हमारा जीरो अक्षांश हो गया, ये हमारा लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड हो गया, ठीक है, इस प्रकार से हो गया हमारा। अब हम मान लीजिए यहाँ पे किसी पार्टिकुलर स्थान से अब हम साढ़े बयासी अंश से आगे जाते हैं, तो हम साढ़े बयासी अंश से अगर हम आगे जाते हैं, स्थिति जानते हैं, तो हमें पता करना है कि हमारी पृथ्वी में, तो देखिए यहाँ पे बताया गया कि उनतीस डिग्री हम जो मेरिडियन, प्राइम मेरिडियन लाइन है, उससे हम उनतीस, उनतीस डिग्री हम आगे हैं, ठीक है, उनतीस मतलब एक डिग्री बढ़ने पर हमें क्या होता है कि चार मिनट का अंतर होता है, और पूरब की तरफ बढ़ने पर चार मिनट का आगे हम घट करेंगे, और अगर पश्चिम की तरफ जाते हैं चार मिनट पीछे हम कर देंगे। तो उनतीस गुणे चार करेंगे तो चार नवाई छत्तीस और चार नवाई छत्तीस, चार दूनी आठ, तीन ग्यारह, लगभग एक सौ बीस मिनट, माफ़ कीजिएगा ये तो वो हो गया। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि ये चीज़ें हमारे एक यहाँ पे नक्शे के माध्यम समझते हैं, ये नहीं हमारा ये भारत हो गया, मान लीजिए हमारा ये भारत हो गया। अब भारत क्या या गुजरात है, ठीक है, गुजरात से अगर हम यहाँ पे देखेंगे लास्ट पॉइंट तक, मान लीजिए यहाँ पे सिक्किम या फिर लास्ट पॉइंट आप एक बार देख लीजिएगा, तो लास्ट पॉइंट अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे इसके और इसके मध्य के जो विस्तार है, ठीक है, जो अक्षांशों या देशांतर का विस्तार है वो उनतीस डिग्री का अंतर आता है, ठीक है, यानी यहाँ से यहाँ तक। अब हमने क्या पढ़ा था कि यहाँ पे आठ अंश चार मिनट से सैंतीस अंश छः मिनट, ठीक है, अड़सठ अंश सात मिनट से अड़सठ अंश सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर में स्थित है। यहाँ पर आठ अंश चार मिनट से सैंतीस अंश छः मिनट उत्तरी अक्षांश एवं अड़सठ अंश सात मिनट से सत्तानवे अंश पच्चीस डिग्री क्या हुआ, पूर्वी देशांतर में हम स्थित है। अब देखिए सत्तानवे में से सत्तानवे में से अप्रॉक्सीमेटली अगर अड़सठ घटाएंगे तो लगभग लगभग उनतीस आता है। अब एक डिग्री हम जानते हैं एक डिग्री बढ़ने पर हमारे चार मिनट का अंतर आता है, तो उनतीस डिग्री बढ़ने पर लगभग एक सौ सोलह, यानी हम मान सकते हैं एक सौ सोलह, एक सौ बीस, यानी दो घंटे का अंतर हमें यहाँ पे आ जाएगा भारत में। तो अब देखिए मानक समय रेखा जो है वो हमारी एक मान ली गई, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि यहाँ अगर हम दूसरे दूसरे राज्य में जाते हैं तो वहाँ की समय रेखा अलग होगी, हमारे राज्य की समय उत्तर प्रदेश की अलग होगी, अरुणाचल प्रदेश की अलग होगी। तो इस इस प्रॉब्लम को क्रिएट ना हो इसकी वजह से इलाहाबाद के नैनी से एक प्रधान मानक रेखा मान ली गई है, ठीक है, ठीक है, साढ़े बयासी अंश से जो होकी जाती है, साढ़े बयासी अंश। तो इसको क्या कर लिया गया है कि एक मानक समय की रेखा के रूप में मान लिया गया है और इसी के हिसाब से पूरे टाइम जोन जो है वो पूरे भारत में चलेगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर दो घंटे का अंतर हो गया, मतलब क्या होगा, यहाँ पे अगर छः बजे सूर्य हो रहा है तो यहाँ पे चार ही बजे सूर्य निकल जाएगा। अब यहाँ पे अगर चार बजे सूर्य निकल रहा है तो यहाँ पे छः बजे सूरज निकलेगा। तो इस चीज़ को यहाँ पे बात करने के लिए कि यहाँ पे चार बज रहा है तो यहाँ पे छः बजेगा, तो इस चीज़ को प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या कर दिया गया है कि ये चीज़ें बना दी गई हैं कि एक साढ़े बयासी अंश पे क्या कर लिया गया है कि एक मानक जो कि इलाहाबाद के नैनी स्थान से होकर गुजरती है उसको क्या कर लिया गया है कि एक मानक समय रेखा बना लिया गया है। अब बता दिया गया है कि उसी हिसाब से पूरे भारत में जो है वो चलेगी। अब अगला हम देख लेते हैं एक बार। देखिए अक्षांश समांतर रेखाओं से भिन्न सभी देशांतरी यामोत्तर लंबाई समान आ, समान होती है, इसलिए इन्हें सिर्फ मुख्य संख्याओं के व्यक्त किया जाता है। कठिन था तथा यही ये चीज़ें जो जो कि अभी हमने पढ़ा है, ठीक है, वो एक बार पढ़ लीजिएगा आप लोग। अब देशांतर और समय क्या होता है, यानी लॉन्गिट्यूड एंड टाइम में अंतर, आ, इनके रिलेशंस क्या हैं उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए ग्रीनविच पर स्थित प्रमुख यामोत्तर सूर्य की जिस समय आकाश के सबसे ऊंचे बिंदु पर होगा उस समय यामोत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होंगी। When the prime meridian of Greenwich has the sun at the highest point in the sky, all the planes along the meridian will have to midday of the noon. अब देखिए अगला क्या है कि पृथ्वी जो है, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है। जो हमारी पृथ्वी है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनविच के पूर्व में है उनका समय ग्रीनविच से आगे होगा, ठीक है, ग्रीनविच से आगे होगा, और जो पश्चिम में है उनका समय पीछे होगा। वही चीज़ यहाँ पे बताने की कोशिश की गई थी कि मान लीजिए ये हमारा ग्लोब हो गया, अब मान लीजिए यहाँ पे कोई लंदन है, ठीक है, अब पश्चिम से पूर्व की तरफ हमारी पृथ्वी जो है वो चक्कर लगाती है। तो यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि अगर हम ग्रीनविच से, ठीक है, ग्रीनविच से पश्चिम की तरफ जाते हैं तो समय यानी एक डिग्री जाने पर चार मिनट का घटेगा, और पश्चिम यहाँ पे देखिए ग्रीनविच से पूर्व की तरफ जाते हैं तो चार एक डिग्री बढ़ने पर चार मिनट का जो है वो बढ़ोतरी होगी, ठीक है, ये चीज़ें समझने का प्रयास करेंगे। समय की गणना कैसी होती है, देखिए पृथ्वी 24 घंटे अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमती है, एक घंटे में 15 डिग्री एवं 4 मिनट में एक डिग्री, मतलब कि अगर मान लीजिए पंद्रह डिग्री अगर आ, आगे चले जाते हैं तो यहाँ पे एक घंटे का यानी वन आवर का हमें डिफरेंस पता चलता है, ठीक है। अगर एक डिग्री बराबर चार डिग्री हो जाएगा, एक डिग्री बराबर चार मिनट, ठीक है, तो एक घंटा बराबर एक घंटे में कितना होते हैं, साठ मिनट होते हैं ना, तो साठ मिनट होते हैं। अब देखिए तो साठ भागे हम चार कर देंगे तो पंद्रह चौको साठ हो जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। तो देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है कि पृथ्वी 24 घंटे अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूम जाती है, अर्थात एक घंटे में 15 डिग्री एवं 4 मिनट में एक डिग्री घूमती है, जबकि ग्रीनविच दोपहर में 12 बजते हैं। देखिए यहाँ पे बताया गया है कि एक डिग्री घूम जाती है। जब ग्रीनविच में दोपहर के 12 बजते हैं तब ग्रीनविच में 15 डिग्री पूर्व में 15 गुणे साठ यानी 60 मिनट का अंतर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ये बताया गया है कि मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी हो गई, अब ये हमारा ग्रीनविच हो गया। ग्रीनविच में मान लीजिए 12 बज रहे हैं, अब यहाँ पे हम 15 मिनट आगे आ गए हैं, ठीक है, 15 डिग्री आगे आ गए हैं। तो बताया है कि यहाँ पे 12 बज रहे हैं तो यहाँ पे एक घंटे का अंतर जाएगा, यहाँ पे एक बजेगा, ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ें। अब यही चीज़ें अगर हम पूर्व में तरफ चला जाए, ग्रीनविच के पूर्व की तरफ चला जाए, तो यहाँ पे अगर 12 बज रहा है तो यहाँ पे 15 डिग्री अगर हम पीछे चले जाते हैं यानी पश्चिम की तरफ चले जाते हैं तो पश्चिम की तरफ जाने पर क्या हो जाएगा, वहाँ पर 11 बजेगा। यही चीज़ यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया है। अर्थात ग्रीनविच से समय एक घंटे आगे, लेकिन ग्रीनविच 15 डिग्री पश्चिम की तथा ग्रीनविच से एक घंटा पीछे होगा, जबकि ग्रीनविच दोपहर 12 बज रहे होंगे तो वहाँ पर 180 डिग्री के मध्यरात्रि होगी। या वही चीज़ यहाँ पे समझाने की कोशिश की गई है, ठीक है। अगला हम देखते हैं यहाँ पे कि मानक, अ, मानक समय क्या होता है, स्टैंडर्ड टाइम क्या होता है, जो कि अभी हमने डिस्कशन किया था। भारत में गुजरात के द्वारका और असम के, असम के डिब्रूगढ़, डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होता है, ठीक है, वही उनतीस मिनट बराबर, ठीक है, उनतीस, एक सौ सोलह मिनट, वही जो हमने अभी निकाला था 116 मिनट। तो यही बताने की कोशिश की गई है कि भारत के गुजरात का द्वारका और असम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा, यानी in Indian for instant there will be the differences of one hour and 45 minutes in the local time of Dwarka in Gujarat and Dibrugarh in Assam. इसलिए आवश्यकता की, अ, इसलिए आवश्यकता है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी भी स्थानीय यामोत्तर रेखा की स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय मान लिया जाए, ठीक है। जो इलाहाबाद का नैनी है वो उसी के बारे में बताया गया है कि therefore necessary to the adopt the local time of some essential meridian of the country as the standard time for the country. In India, in, uh, in India क्या बताया गया है कि the longitude, uh, 82 and half eastern is treated as a standard meridian, जो कि इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरता है, ठीक है, साढ़े बयासी अंश पर स्थित है, उसी को भारत का मानक समय रेखा मान लिया गया है।
भारत में बयासी डिग्री पूर्व पूर्व पूर्वी देशांतर में मानक यामोत्तर माना जाता है। इसे भारतीय मानक समय के नाम से जाना जाता है। It is known as the Indian standard time I S T. ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ें बताई गई है कि भारत के गुजरात के द्वारका और असम के डिब्रूगढ़ स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर होगा। इसी प्रॉब्लम को, इसी समस्या को खत्म करने के लिए इसकी आवश्यकता है कि देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली जो किसी भी स्थानीय यामोत्तर रेखा पर स्थानीय समय को पूरे देश के लिए मानक समय मान लिया जाए और इसी को ध्यान में रखते हुए साढ़े बयासी अंश डिग्री पर पूर्वी देशांतर जो कि इलाहाबाद के नैनी स्थान से होकर गुजरता है उसे भारत का मानक समय रेखा मान लिया गया है। अब भारत में समय यानी time in India, Bharat Greenwich के बयासी डिग्री तीस अंश पूर्व में स्थित था। यहाँ समय ग्रीनविच पाँच घंटे आगे होगा। यहाँ पे ये बताने की कोशिश की गई है कि भारत जो है, मान लीजिए यहाँ पर हमारा ये हमारा देश हो गया, ग्लोब हो गया, ये हमारा ग्रीनविच है, यहाँ पे बारह बज रहे हैं, ठीक है, बारह बज रहे हैं, यहाँ पे जीरो डिग्री है। अब यहाँ से हम साढ़े बयासी डिग्री यहाँ पे आगे हम बढ़े हैं, ठीक है, किस तरफ, पूर्व की तरफ, साढ़े बयासी डिग्री, यहाँ पे साढ़े बयासी डिग्री। अब यहाँ पे क्या होता है कि चार का हम गुणा कर लेंगे तो चार दूनी आठ और चार आठ बत्तीस, तीन सौ अट्ठाईस, और यहाँ पे गुणे चार कर देंगे तो दो दूनी चार यानी दो मिनट इसको हम जोड़ लेंगे तो तीन सौ तीस मिनट यानी साढ़े पाँच घंटे लगभग हम क्या होंगे, आगे होंगे। किससे, ग्रीनविच से। अब यहाँ पे ये बताया गया कि जो भारत है वो ग्रीनविच के पूर्व से साढ़े बयासी अंश पूर्व में स्थित तथा यहाँ का समय जो है वो ग्रीनविच से पाँच घंटे आगे होगा, पाँच घंटे तीस मिनट आगे होगा। अब यहाँ का समय लंदन की ग्रीनविच से पाँच घंटे तीस मिनट आगे होगा। जब लंदन में दो बज रहे होंगे तो यहाँ पे साढ़े सात बज रहे होंगे, जब वहाँ पे बारह बज रहे होंगे तो यहाँ पे साढ़े पाँच बज रहे होंगे। यही चीज़ यहाँ पे समझाने समझाने की कोशिश की गई है। अब इस रिलेटेड जो है प्रश्न को एक बार देख लेते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? प्रमुख यामोत्तर तथा 180 यामोत्तर मिलकर पृथ्वी के समान भागों को पूर्वी गोलार्ध में पश्चिम पश्चिमी गोलार्ध में विभक्त करते हैं। ये चीज़ें गलत हैं। 180 पूर्व एवं 180 पश्चिमी यामोत्तर एक ही रेखा पर स्थित है। ये क्वेश्चन हालांकि गलत है, थोड़ा सा आगे हम देख लेंगे इसको। अगला हम देख लेते हैं एक बार कि कर्क देखो वो, वो क्वेश्चन थोड़ा सा गलत था, उसको हम बाद में देख लेते हैं एक बार। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का क्षेत्र शीत कटिबंध कहलाता है, गलत बात है, ठीक है। कर्क रेखा के और मकर रेखा के बीच का जो क्षेत्र होता है वो उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहलाता है। साल में एक बार यहाँ पर 21 जून को सूर्य की सीधी किरणें पड़ती हैं, यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्म होता है, ठीक है। कर्क रेखा विषुवत वृत्त के बीच का क्षेत्र शीतोष्ण कटिबंध कहलाता है। तो हमने देखा था कि कर्क रेखा एवं विषुवत वृत्त के बीच का क्षेत्र शीतोष्ण कटिबंध नहीं कहलाता है, उष्ण कटिबंध कहलाता है। और दक्षिण ध्रुव वृत्त तथा दक्षिण ध्रुव के बीच के, यहाँ पे सब गलत क्या है, देखिए यहाँ पे इनमें से कोई नहीं, ठीक है, उसको हम शीत शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। अगला हम देखते हैं कि यहाँ पे बताया गया कि विषुवत वृत्त के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। विषुवत वृत्त जो होता है वो जीरो जीरो डिग्री अक्षांश को प्रदर्शित करता है, सही बात है। अब देखिए विषुवत बाद में देखिए the size of the latitude decrease when we go from the first of ध्रुव, ठीक है, वो चीज़ समझ में आ गई है कि यहाँ पे हम विषुवत वृत्त से अगर हम ध्रुव की तरफ जाते हैं तो वो अक्षांश की जो आकार है, जो साइज है वो घटता है, वो चीज़ सही है। विषुवत वृत्त उत्तर या दक्षिण की कोणी दूरी के माप को देशांतर कहते हैं। देखिए इसमें से सही जो होगा वो एक और दो होगा, कोणी दूरी को नहीं, जबकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे बताया गया है कि इसके कोणी दूरी को नहीं जबकि उत्तर से दक्षिण दिशा के काल्पनिक रेखा मिलाने वाली रेखा को हम यहाँ पे क्या कहते हैं, यहाँ पे हम देशांतर कहते हैं, ना कि कोणी दूरी माप करने वाले को। तो यहाँ पे एक और दो सही होगा, जबकि तीसरा जो हमारा है वो गलत होगा। अगला हम देखते हैं इसी प्रकार से अगला हमारा क्या है कि नीचे दिए गए कथन एवं कारण पर विचार कीजिए। कथन एक क्या है कि ग्रीनविच से पूर्व के स्थान पर समय ग्रैंड विसाव इससे आगे होता है तथा पश्चिम के स्थानों पर समय पीछे होता है। सही बात है। पृथ्वी अपने काल्पनिक अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, ठीक है। तो आर जो है वो गलत हो जाएगा, जबकि ए सही है, ए सही है जबकि आर गलत है, ठीक है। अब हमारा अध्याय तीन आ जाता है। अध्याय तीन में हम पढ़ेंगे, ठीक है, पृथ्वी की गतियां के बारे में समझने का प्रयास करेंगे। पृथ्वी की गतियां क्या होती हैं, motions of the earth. Chapter three हमारा क्या है कि पृथ्वी की गतियां, पृथ्वी की गतियां के बारे में समझने का प्रयास करेंगे, यानी मोशंस ऑफ द अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए पृथ्वी की गति दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती है? The earth has two types of motions, यानी एक तो घूर्णन हो गया, एक रोटेशन हो गया, एक परि परिभ्रमण हो गया, ठीक है, परिक्रमण हो गया, रिवोल्यूशन, एक रोटेशन हो गया, एक रिवोल्यूशन हो गया, घूर्णन और परिक्रमण। अब देखिए अगर कोई भी मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है, ये अगर अपने अक्ष पर, ग्रह अपने अक्ष पर घूमता है, ठीक है, अपने अक्ष पर ही घूमता है, ये क्या था हमने देखा था उसने अक्ष क्या, ये अपने अक्ष पर घूमता है तो इसे हम क्या कहते हैं, मान लीजिए ये पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमता है, इसे, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, घूर्णन कहते हैं। और जब यह किसी दूसरे ग्रह या फिर किसी दूसरे तारे का परिक्रमण करता है या फिर चक्कर लगाता है तो हम उसे क्या कहते हैं, रिवोल्यूशन या फिर परिक्रमण कहते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझने का प्रयास करना है। तो हमने क्या देखा कि पृथ्वी अगर अपने अक्ष पर घूमना, जो पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना जो होता है वो घूर्णन कहलाता है, यानी rotation is the movement of the earth on its axis. जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है तो उसे हम रोटेशन कहते हैं, ठीक है, अपने अक्ष पर जब घूमती है तो उसे हम रोटेशन कहते हैं। और सूर्य के चारों ओर एक, सूर्य के चारों ओर एक इस देश की पृथ्वी का गति, सूर्य के चारों ओर घूमना क्या कहलाता है, पृथ्वी की इस गति को परिक्रमण कहते हैं, यानी the movement of the earth around the sun is fixed path of orbit, it's called revolution. I think आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। आइए थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए कक्षीय समतल क्या होता है, यानी ऑर्बिट प्लेन क्या होता है। वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है वो कक्षीय समतल कहलाता है। The plane formed by the orbit is known as the orbit plane. अब प्रदीप्त वृत्त क्या होता है, यानी सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशंस, ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन व रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्त वृत्त कहते हैं। मतलब कि मान लीजिए ये ग्लोब हो गया हमारा। एक ग्लोब पर वह वृत्त, मतलब मान लीजिए कोई भी ऐसी रेखा है जो दिन व रात को विभाजित करती है, करने का काम करती है, उसे प्रधृत वृत्त कहलाती है। यानी the circles, the circles the divide that divide the day from night on the globe is called the circle of illuminations. अब देखिए यह वृत्त अक्ष के साथ नहीं मिलता है, यह वृत्त जो होता है वो अक्ष के साथ नहीं मिलता है। The circles does not coincide with the axis. पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है, पृथ्वी का अक्ष जो है वो एक काल्पनिक रेखा है जो इसके अक्ष की सतह से साढ़े छाछठ अक्ष की कोण बनाती है। और the axis of the axis of the earth which is an ordinary line makes an angle of sixty six and half with us. मान लीजिए एक बार समझ लीजिए इसको, यहाँ पे ये हमारी पृथ्वी हो गई, ठीक है। अब ये हमारा एक्सिस हो गया साढ़े छाछठ अंश पे। अब ये बताया गया है कि जो साढ़े छाछठ अंश है ये कक्षा तल, कक्षा तल मान, मान लीजिए हमारा, ये हमारा कक्षा तल होता, ठीक है। अगर हमारी पृथ्वी झुकी नहीं होती तो ये हमारा इसका कक्षा तल होता। अब इससे बता रहा है ये हमारा कक्षा तल से क्या होता है, साढ़े छाछठ अंश का कोण बनाती है। पृथ्वी जो होती है वो एक, पृथ्वी का अक्ष जो होता है वो काल्पनिक रेखा है। इसके अक्ष, इसके कक्ष की सतह से, इसका जो कक्ष का सतह है, ठीक है, इससे, इससे जो होती है वो साढ़े छाछठ अंश का कोण बनाती है, ठीक है। I think आपको ये समझ में आ गई होगा। अब यहाँ पे ये चीज़ें समझाने की कोशिश की गई है। मान लीजिए आप देखिए, थोड़ा सा इसको समझ लेने का प्रयास, प्रयास करते हैं। पृथ्वी के अक्ष का झुकाव तथा कक्षीय समतल। अब मान लीजिए ये साढ़े छाछठ अंश क्या होता है, इसका झुकाव हो गया, ठीक है। अब ये कक्षीय, पृथ्वी का कक्षीय समतल ये है, ठीक है। पृथ्वी का कक्षीय समतल जो इसके उत्तर नॉर्थ, नॉर्थ हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर पर बांटता है। और अगर ये छाछे छाछठ अंश झुकी न होती तो क्या होता, पृथ्वी के कक्षीय समतल पर लंब, ये लंब अगर ये हमारी पृथ्वी ऐसी होती तो अब ये कक्षीय समतल से जो इसका अक्ष है वो साढ़े छाछठ अंश का कोण बनाता है। तो वही चीज़ें समझाने की कोशिश की गई है, ठीक है। अब पृथ्वी के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए पृथ्वी अपने अक्ष पर पूरा करने, अपने आप अक्ष को घूर्णन जो होती है वो 24 घंटे में एक बार पूरा कर लेती है। The earth takes about 24 hours to complete one rotation around its axis, मतलब कि पृथ्वी अपने एक्सिस पर, अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक बार घूर्णन कर लेती है। यह पृथ्वी की दैनिक गति होती है, यानी this is the daily motions of the earth. पृथ्वी एक वर्ष या 365 दिन वन बाई फोर्थ यानी छः घंटे दिन में सूर्य का एक चक्कर लगाती है, मतलब 365 दिन छः घंटे में सूर्य का एक चक्कर पृथ्वी एक वर्ष में लगा लेती है। जो हम लोग एक वर्ष 365 दिन मानते हैं, सुविधा के लिए छः घंटे उसमें नहीं जोड़ा जाता, छः चौको चौबीस, मतलब 2020 जो था वो लीप ईयर वर्ष था, हर चार वर्ष में छः घंटे जोड़ कर लिए जाते हैं। It takes 365 and one and four days one year to revolve around the sun. We considered a year as a consisting of 365 days only and ignore 6 hour for the sake of, uh, sake of कन्वेनियंस, ठीक है, ये चीज़ समझने का प्रयास किया है। अब देखिए अतिरिक्त वर्ष क्या है, लीप ईयर क्या है। चार वर्षों में प्रत्येक वर्ष के बचे हुए छः घंटे मिलाकर एक दिन यानी चौबीस घंटे के बराबर हो जाते हैं। इस अतिरिक्त दिन फरवरी के महीने में जो है जोड़ दिया जाता है। क्या बताया गया कि हर चार वर्ष में जो छः घंटे छः चौको चौबीस हो जाता है, एक दिन अतिरिक्त हो जाता है, इसलिए उसको लीप लीप ईयर्स के रूप में जोड़ दिया जाता है। Six hour saved every every year are added to make one day twenty four hour over a span of four year this surplus day is added to the month of February. ठीक है, इस प्रकार प्रत्येक चौथे वर्ष फरवरी उनतीस की हो जाती है, ऐसा तीन सौ छाछठ दिन का होता है। ठीक है, ऐसे में क्या होता है कि वर्ष जो होता है वो तीन सौ छाछठ दिन का होता है। इसे हम लीप ईयर्स कहते हैं या फिर लीप वर्ष कहते हैं। Thus every fourth year February is twenty nine days instead of twenty eight days. Such a year with three sixty six days is called a leap year. ठीक है, अब देखिए अगला जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो है पृथ्वी की गतियों के प्रभाव यानी effect of the motions of the earth. जो पृथ्वी गति करती है उसका प्रभाव क्या होता है, उसके इफेक्ट को यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए एक वर्ष गर्मी, देखिए एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत, शरद ऋतु में बांटा जाता है। Year is usually divided into summer, winter, spring and autumn season. ऋतु में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है। जो जो देखिए ऋतु में जो परिवर्तन होता है वो सूर्य के चारों ओर, जब सूर्य सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का जो रोटेशन होता है, ठीक है, परिक्रमण होता है, उसी के कारण जो होता है वो मौसम में परिवर्तन होता है। ठीक है, उसी के कारण जो होता है वो ऋतु में परिवर्तन होता है। Season changes due to the change in the positions of the earth around the sun. दिन रात और ऋतु परिवर्तन पृथ्वी के घूर्णन परिक्रमण गति के कारण होते हैं। देखिए दिन रात जो होता है वो पृथ्वी के घूर्णन के कारण होता है, जबकि ऋतु परिवर्तन जो होता है वो पृथ्वी के परिक्रमण यानी रोटेशन के कारण होता है। That there are days and night and changes in the seasons because of rotations and revolutions of the earth respectively. ठीक है, अंदर थी। अब देख लेते हैं उत्तरी अयनांत क्या होता है। उत्तरी अयनांत उसको जिसको हमने पढ़ा था उसके हम समझने का प्रयास करेंगे। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है। ठीक है, 21 जून को उत्तरी गोलार्ध जो होता है वो सूर्य की तरफ झुका।